And here we go. This is CA Rishabh Rohra, your mentor for CA Foundation Accounts. चले राजा आगे, बिल्कुल सर चलते हैं on to the new lecture and the lecture name is bank reconciliation statement. ये आपको एग्जाम में 5 टू 10 मार्क्स के आसपास दिखेगा। कितना दिखेगा? 5 टू 10 मार्क्स के आसपास ये आपको एग्जामिनेशन में हर बार प्रोबेबली दिखेगा ही दिखेगा, because this is based on eleventh और रियलिटी में यूज होता है। तो आईसीए का कंसंट्रेशन उन चैप्टर्स पर है जिनका रियलिस्टिक फोकस ज्यादा है। परफेक्ट, यस सर। तो चलते हैं आगे, bank reconciliation statement. अब what are the topics you gonna cover in this lecture? आखिर हम बीआरएस बनाते क्यों है? What is the correct and who is always correct in bank reconciliation statement and simplest form to prepare BRS so that आपको एग्जाम में 100% एक्यूरेसी मिल सके। परफेक्ट, यस सर। चल अब देखो राजा, why do we prepare BRS? सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दा यही है। चले पढ़ने के तरफ ध्यान दो यहाँ पे एवरीवन। अब होता क्या है, अब होता क्या है, सपोज यहाँ पे मिस्टर ए, सपोज यहाँ पे मिस्टर ए, अब मिस्टर ए अपने ऑफिस में बैठा हुआ है और वो ऑफिस में बैठ के अकाउंटिंग कर रहा है। वो ऑफिस में बैठ के क्या कर रहा है? अकाउंटिंग। किस चीज की अकाउंटिंग कर रहा है? कितना पैसा आया और कितना पैसा गया। Perfect, yes. अब मिस्टर ए का अकाउंट कहां पर है? HDFC bank. Mister A का अकाउंट कहां पर है? HDFC bank. अब होता क्या है, मिस्टर ए बैंक अकाउंट की भी अकाउंटिंग कर रहा है। किसकी अकाउंटिंग कर रहा है? HDFC bank account. किसकी अकाउंटिंग कर रहा है? HDFC bank account. What happened is on thirty first March, on thirty first March 2022 mister A बोल रहा है कि मेरे एचडीएफसी के बैंक अकाउंट में कितना पैसा है? 10 लाख रुपए। कितना पैसा है? 10 लाख रुपए। बट एचडीएफसी बैंक बोल रहा है भाई साहब मिस्टर ए आपके अकाउंट में 10 लाख नहीं है, आपके अकाउंट में कितने हैं? 11 लाख। मिस्टर ए खुश, अरे मेरे साथ तो 10 लाख होने चाहिए, एचडीएफसी बैंक तो 11 लाख बोल रहा है, ये तो खुशी की बात है, बहुत बढ़िया, मिस्टर ए खुश है। बट क्या ये उल्टी गंगा भी हो सकती है? बिल्कुल। मिस्टर ए को एचडीएफसी बैंक बोल सकता है कि तेरे अकाउंट में आठ लाख है। अब मिस्टर टेंशन में, भाई साहब पिछले साल ग्यारह लाख था, इस साल आठ लाख है, हो क्या रहा? अब क्या मैं बोल सकता हूं मिस्टर ए के हिसाब से बैंक का बैलेंस दस लाख रुपए है और बैंक के हिसाब से बैलेंस कितना है, आठ लाख रुपए। क्या ये दोनों में फर्क आ गया क्या? यस सर, ये तो दोनों में फर्क है और बहुत बड़ा फर्क है। तो अब ये जो डिफरेंस है, ये जो डिफरेंस है, ये डिफरेंस हम फाइंड आउट करेंगे by preparing a statement called bank reconciliation statement. देखो डिफरेंस फाइंड आउट करना, हमें फाइंड आउट करना है कि ये दोनों फिगर डिफरेंट क्यों है, तो हम रिकंसाइल करेंगे, ठीक है, और हम एक स्टेटमेंट बनाएंगे, statement will be known as bank reconciliation statement. I will repeat what I said once again. Mister A के हिसाब से, मिस्टर ए के एचडीएफसी बैंक अकाउंट में कितना बैलेंस होना चाहिए? दस लाख रुपए। लेकिन एचडीएफसी बैंक बोल रहा है मिस्टर ए आपके अकाउंट में सिर्फ और सिर्फ आठ लाख का बैलेंस है। कहना है इसे मिस्टर ए को टेंशन आना चाहिए? बिल्कुल आना चाहिए। अब ये दस लाख और आठ लाख के बीच में जो डिफरेंस है, जो डिफरेंस है दो लाख रुपए का, वो हम फाइंड करेंगे बाय प्रिपेयरिंग, बाय प्रिपेयरिंग कौन सा स्टेटमेंट? Bank reconciliation statement. कौन सा statement? Bank reconciliation statement. Perfect, yes sir. जिस दिन आपका बैलेंस और बैंक का बैलेंस मैच नहीं करता है तो भाई साहब आपको क्या बनाना पड़ेगा? Bank reconciliation statement. अब who is always correct in BRS chapter? देखो भाई साहब, जिंदगी में आपका जब भी झगड़ा होगा कोई एक इंसान तो करेक्ट होगा ही होगा झगड़े में। चले आगे, आप समझते कैसे। सपोज मेरा झगड़ा हुआ है मेरे वाइफ के साथ, मैं भी सही बोल रहा हूं, मैं भी सही बोल रहा हूं और मेरी वाइफ भी सही बोल रही है, तो भाई साहब at the end of the day सही मेरी वाइफ ही होगी हमेशा। सही कौन होगी? मेरी वाइफ ही होगी हमेशा। आगे बढ़ते हैं, अगर मैं गलत हूं, मेरी वाइफ सही है, तो करेक्ट कौन है? बट ऑब्वियस बेटा, अगर मैं गलत हूं मेरी वाइफ सही है तो मेरी वाइफ ही सही रहेगी। अगर मैं करेक्ट हूं, मेरी वाइफ रॉन्ग है, बट फिर भी करेक्ट कौन है? वाइफ। दैट ऑब्वियस, वो रिलेशनशिप का हिसाब किताब ही वैसे चलता है। And last but not the least, हम दोनों रॉन्ग है बट फिर भी सही कौन है? मेरी वाइफ।
तो at the end of the day कोई भी केस हो जाए, सही कौन रहेगी हमेशा? मेरी वाइफ। परफेक्ट। सर आपकी वाइफ कौन है? देखो क्वेश्चन में आ गया अभी तक, <laughs> मेरे खुद को नहीं पता कौन है, ठीक है। अरे अभी तक ढूंढा ही नहीं है यार, कमान ध्यान दो इधर, आपकी वाइफ कौन है, बड़ी पंचायती है इधर। चलो तो मेरे को बात बताओ, क्या मैं बोल सकता हूं हर केस में वाइफ सही है? बिल्कुल। तो अब अगर मिस्टर ए और एचडीएफसी बैंक के बीच में झगड़ा है, मिस्टर ए बोल रहा है कि मेरा बैंक का बैलेंस 10 लाख होना चाहिए, एचडीएफसी बैंक बोल रहा है 8 लाख होना चाहिए, मिस्टर ए बोल रहा है मेरा बैंक का बैलेंस 10 लाख होना चाहिए, एचडीएफसी बैंक बोल रहा है आपका बैंक का बैलेंस 11 लाख है। हमेशा हमेशा कौन सही रहेगा? बैंक। हमेशा कौन सही रहेगा? बैंक। परफेक्ट। ये याद रखना, इस पूरे चैप्टर में जो बैलेंस बैंक बोल दे वो बैलेंस सही। अगर बैंक बोल रहा है 8 लाख तो बैलेंस कितना है? 8 लाख। अगर बैंक बोल रहा है 11 लाख तो आपको कितने में रिकंसाइल करना है? 11 लाख पे। बात खत्म। बैंक को कोई लेना देना नहीं है कि क्या सही क्या गलत। बैंक बोल रहा है ना मैं सही हूं तो बात खत्म। बैंक इज अ वाइफ, आप कभी उससे झगड़ के जीत सकते क्या? नहीं। तो बैंक जो बोलेगा वो final. Are you clear with this? In the whole chapter BRS जो बैंक का बैलेंस है वो फाइनल है, आपको वहां तक पहुंचना पड़ेगा। आई रिपीट, जो बैंक का बैलेंस है वो फाइनल है, आपको वहां तक पहुंचना पड़ेगा by preparing a statement called BRS। Yes sir. चल अब हमेशा हमेशा मैं आपको आज बोल रहा हूं, आपने इससे पहले कहीं पे भी पढ़ा हो मुझे लेना देना नहीं है, but when you are teaching and learning from me, ठीक है, तो एक चीज बोल रहा हूं, बीआरएस चैप्टर में आपका पॉइंट ऑफ व्यू हमेशा कैश बुक से पासबुक रहना चाहिए। सर पहली बात, कैश बुक और पासबुक होती क्या है, अब बात समझो। आपके 11th में आपने पढ़ा था different types of cash book, आपने 11th पढ़ा था different types of cash book. अब उसके अंदर तीन टाइप आपको पढ़ाए गए थे, वैसे टेक्निकल तो चार पढ़ाए गए थे, single column cash book, double column cash book, triple column cash book, and last but not the least petty cash book. Last but not the least petty cash book. Perfect. अब मैं किसकी बात कर रहा हूं? डबल कॉलम कैश बुक में। अब मैं किसकी बात कर रहा हूं? डबल कॉलम कैश बुक में। If I prepare a format particulars, मैं डेट वेट इग्नोर करते हुए डेट, लो भाई लिख देते पूरा, date particulars cash bank, date particulars कैश और बैंक। अब बच्चों को सबसे बड़ा कंफ्यूजन रहता है, या आपको आज तक ध्यान गया नहीं होगा, बट मेरा काम है आपको बताना, जब भी वो बोलता है balance as per cash book, जब भी वो बोलता है balance as per cash book, तो उसका ये बोलना है कि भाई साहब जो कैश बुक में, बाय बैड, जो आपका कैश बुक में बैंक का कॉलम रहता है, जो आपका कैश बुक में बैंक का कॉलम रहता है, हम उसकी बात करते हैं हमेशा। क्या बोल रहा हूं मैं, ध्यान दो। जो कैश बुक में बैंक कॉलम की बात हो रही है, जो कैश बुक में बैंक कॉलम है, यही बैंक कॉलम किसके अंदर आता है? Bank reconciliation statement में। वही किसके अंदर आता है? Bank reconciliation statement. तो आज के बाद जब जब वो बोलेगा balance as per cash book, आपको क्या सोचना है? कैश बुक में बैंक कॉलम की बात कर रहा है, कैश बुक में बैंक कॉलम की बात कर रहा है। Am I clear till here? तो सीधा हिसाब है, कैश बुक में बैंक कॉलम, कैश बुक में bank column is equal to bank account. मतलब किसकी बात कर रहा है? मतलब किसकी बात कर रहा है? बैंक अकाउंट की बात कर रहा है। अब ये बैंक अकाउंट का बैलेंस, ये बैंक अकाउंट का balance is as per you, ठीक है। ये एचडीएफसी बैंक है आपका, तो ये एचडीएफसी का बैंक अकाउंट का balance is as per you. आप बोल रहे हो मेरे एचडीएफसी अकाउंट में 10 लाख है, बट एचडीएफसी बैंक बोल रहा है कि आपके बैंक अकाउंट में कितना बैलेंस है? 8 लाख रुपए। कितना बैलेंस है? 8 लाख। This 8 lakh balance is known as balance as per passbook, is known as balance as per passbook. At the end of the day, जो बैंक आपको बैलेंस बताता है कि भाई साहब आपका कितना है 8 लाख, this is known as balance as per passbook. और जो बैलेंस आप बताते हो that is known as balance as per cash book. Cash book में कौन सा कॉलम? बैंक कॉलम। और बैंक कॉलम का मतलब ही क्या हो गया? Bank account. Perfect with this? Yes sir. Perfect with this? Yes. चल, तो अपना लेक्चर यहां पे था, एक सेकंड थोड़ा अरेंज कर लेते हैं।
यस, तो आपको हमेशा कौन सा सोचना है? Balance as per cash book. Sir अगर balance as per cash book हमने सोचा, लेकिन क्वेश्चन में कभी-कभी ओवरड्राफ्ट भी रहता है, बिल्कुल। Starting point, I am talking about the starting point. अगर starting point balance as per cash book है, आपको करना क्या रहता है? स्टार्टिंग पॉइंट मतलब क्वेश्चन कहां से स्टार्ट हो रहा है, स्टार्टिंग पॉइंट मतलब फ्रॉम वेयर क्वेश्चन स्टार्ट्स। अगर starting point is balance as per cash book, तो इसका एंड क्या होगा? मतलब आपको कहां पे पहुंचना है? बैलेंस एज पर पासबुक पे। अगर starting point is balance as per passbook, अगर आपने पासबुक से स्टार्ट किया तो बैलेंस जाके कहां पे एंड होना चाहिए? Balance as per cash book पे। सो इन शॉर्ट, अगर आप 10 लाख से शुरू करोगे तो आपको कहां पे पहुंचना है? 8 लाख पे। अगर आप 8 लाख पे शुरू करोगे तो आपको कहां पे पहुंचना है? 10 लाख पे। तो हर जगह हर बार आपको कितने का डिफरेंस रिकंसाइल करना है? 2 लाख रुपए का। आप कहीं से भी चलो आंसर आपका वही आएगा। डिफरेंस कितना है? 2 लाख का। आप balance as per cash book से चलो तो आपको कहां पहुंचना पड़ेगा? Balance as per passbook. आप बैलेंस एज पर पासबुक से चलो तो आपको कहां पहुंचना पड़ेगा? Balance as per cash book. बात खत्म। कोई दिक्कत है यहां पे? नहीं सर, कोई दिक्कत नहीं। अब आपका सोचना, सर हम कहीं पे भी चले जाएं, आपका सोचना क्या रहना चाहिए? ये लेग पर रहना चाहिए। सर फिर इसका कैसे करेंगे, ये आप नहीं पढ़ाओगे क्या? बेटा अगर मैंने एक बार ये पढ़ा दिया ना, ये पढ़ाना फ्रैक्शन ऑफ सेकंड है, ये पढ़ाना फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स है। परफेक्ट, यस। चलो अब सबसे पहले when I talk about cash book, सबसे पहले when I talk about cash book, यहां चार चीजों के वजह से डिफरेंस आता है। प्राइमरली कितने चीजें हैं? चार चीजों के वजह से डिफरेंस आता है। पहला, cheque issued but not yet deposited, cheque deposited but not yet cleared, amount directly deposited and amount directly deducted. ये चार रीजन के वजह से नॉर्मली बैलेंस में डिफरेंस आता है। एचडीएफसी बैंक बोल रहा है 8 लाख, आप बोल रहे हो 10 लाख, तो इन 2 लाख का डिफरेंस ये चार वजहों से हो सकता है, ये चार वजहों से होता है। सर डायरेक्टली थोड़ा समझाओ ना, इनका मतलब क्या होता है। ठीक है, बिल्कुल समझाएंगे बेटा, एकदम बेसिक सी चीज है, हर चीज का मतलब क्या है एकदम अच्छे समझते हैं। अरे हम्म। यस, अब सपोज, अब सपोज आपके मिस्टर ए बोल रहा है, मिस्टर ए बोल रहा है कि उसके एच डी एफ सी अकाउंट में दस लाख रुपए है। एच डी एफ सी बैंक क्यों बोल रहा है? एच डी एफ सी बैंक बोल रहा है भाई साहब आपके अकाउंट में हम बता रहे कितना बैलेंस है, आठ लाख रुपए। कौन सही? बैंक सही। तो आपको कहां से पहुंचना है? दस लाख से आठ लाख पे पहुंचना है। Perfect with this? Yes. अब आपने ड्रिल डाउन किया, आपने देखा कि यार ये डिफरेंस क्यों है, आपने फाइंड आउट किया, फिर आपने निकाली अपनी जर्नल एंट्रीज, आपने निकाली जर्नल एंट्रीज। अब जर्नल एंट्रीज में आप चेक करने लगे, अरे एक बंदा है मिस्टर वाई, एक बंदा है मिस्टर वाई, उसने मुझे चेक दे दिया है, चेक दिया है, ठीक है। एक बंदा है मिस्टर वाई, उसने मुझे चेक दे दिया है, और जैसे ही उसने चेक दे दिया मैंने एंट्री पास कर दिया bank account debit to mister Y. जैसे ही वाई ने मुझे चेक दे दिया मैंने ये एंट्री पास कर दिया bank account debit to mister Y. कितने का? अज्यूम करो एक लाख, एक लाख। कितने का? एक लाख और एक लाख। अब ये चेक, ये चेक अभी तक क्लियर ही नहीं हुआ है। What do you mean by clear भी नहीं हुआ है? भाई साहब क्लियर नहीं हुआ है मींस कि अभी तक ये पैसा आपके बैंक अकाउंट में आया नहीं है, बट आपने एंट्री मार लिया। मैं क्या बोल रहा हूं, क्लियर नहीं हुआ है मतलब ये पैसा अभी तक बैंक अकाउंट में आया है क्या? नहीं। जब तक बैंक अकाउंट में वो पैसा नहीं आएगा तब तक वो चेक क्लियर नहीं माना जाता है। तो आपके बैंक अकाउंट में पैसा आया क्या? नहीं, बट आपने क्या एंट्री मार दी क्या? यस सर। मतलब आपने क्या किया है, एक लाख रुपए से अपने अकाउंट में प्लस कर दिया है, आपने यहां पे एक लाख प्लस कर दिया है। क्या बैंक में एक लाख प्लस हुआ है क्या? नहीं सर। अब मेरे बात बताओ, सही कौन हमेशा? बैंक। बैंक बोल रहा है कि भाई साहब तुमने एक लाख प्लस कर दिया। बैंक क्या बोल रहा है? तुमने एक लाख प्लस कर दिया। क्या बैंक ने एक लाख प्लस किया क्या? नहीं। कौन सही हमेशा? बैंक। तो आपको नीचे आना पड़ेगा कि बैंक को बोलेंगे ऊपर आओ। बैंक बोलेंगे भाई साहब मैं सही हूं हमेशा, तू नीचे आ। बैंक क्या बोल रही है? मैं सही हूं, तू नीचे आ। तो cheque deposited but not yet cleared, आप क्या करोगे? You will prepare a bank reconciliation statement. You will prepare a bank reconciliation balance as per cash book. आपने क्या लिखा? Balance as per cash book. कितना? दस लाख रुपए। अब पहला कौन सही? बैंक सही। आपके हिसाब से आपने एक लाख का बैलेंस बढ़ा दिया, क्या अभी तक बैंक अकाउंट में वो पैसा आया है क्या? नहीं सर, अभी तक वो बैंक अकाउंट में पैसा नहीं आया, मैंने बेमतलब की एंट्री मार दी है। तो कौन से हमेशा बैंक। तब आप नीचे आओगे, परफेक्ट, नीचे आना मतलब माइनस होना, ठीक है। तो अब आप क्या लिख दोगे यहां पे? चेक डिपॉजिटेड, मतलब आपने डिपॉजिट किया है और आपने माना आपका बैलेंस बढ़ गया, बट टेक्निकली बढ़ा है क्या बैलेंस? नहीं। Cheque deposited but not cleared, कितना? दो लाख रुपए। कितना? सॉरी, एक लाख रुपए। परफेक्ट, यस। अब सिनेरियो नंबर टू लेते हैं। अब सिनेरियो नंबर टू लेते हैं। एक बंदा है, उस बंदे का नाम है मिस्टर क्यू। उस बंदे का नाम क्या है? Mister Q. Perfect, yes. अब मिस्टर क्यू को मुझे कुछ पेमेंट देना था, मिस्टर क्यू को मुझे कुछ पेमेंट देना था, तो मैंने क्या किया, मिस्टर क्यू को चेक बना के दे दिया। जैसे ही मैंने मिस्टर क्यू को चेक बना के दे दिया, मैंने माना मेरे बैंक अकाउंट से पैसा चला जाएगा, मैंने माना मेरे बैंक अकाउंट से पैसा चला जाएगा। तो मैंने क्या एंट्री पास कर दिया, मिस्टर क्यू का account debit to bank, mister Q का account debit to bank account. अब कितने का चेक था ये? सर ये था दो लाख रुपए का। कितने का था ये चेक? सर ये चेक था दो लाख रुपए का। अब मैं देख रहा हूं कि भाई साहब मैंने एंट्री तो पास कर दिया, लेकिन ये चरसी आदमी ये नशे करता है, ये नशे करता है, और ये नशे के चक्कर में इसने अभी तक चेक, चेक प्रेजेंट ही नहीं किया। चेक प्रेजेंट नहीं किया मतलब जब तक वो चेक अपने बैंक में लेके नहीं जाएगा तब तक ये पैसा मेरे बैंक अकाउंट से माइनस नहीं होगा, तब तक ये पैसा मेरे बैंक अकाउंट से माइनस नहीं होगा। मैंने माना, मैंने चेक दिया तो आगे वाला अच्छा इंसान है, वो पैसे तो पक्का ले लेगा, तो मैंने माना चेक दिया तो बैलेंस कम हो जाएगा, बट क्या एक्चुअल में बैलेंस कम हुआ क्या? नहीं सर, वो तो नशे कर रहा था, उसका ध्यान ही नहीं है। तो मैं बात बताऊं, कौन सही? बैंक। आप नीचे पहुंच चुके हो तो आपको ऊपर आना पड़ेगा कि बैंक को नीचे लेके जाओगे? सर सही हमेशा कौन है? बैंक। तो दो लाख आप ऊपर आओगे, तो दो लाख ऊपर आओगे मतलब आपको इसको क्या करना पड़ेगा?
प्लस, आपको इसको क्या करना पड़ेगा? प्लस। आपने माना कम हो गया है बैलेंस, बट एक्चुअल में कम हुआ है क्या? नहीं। मैंने माना मेरा दो लाख से बैलेंस कम हो चुका है, बट एक्चुअल में कम हुआ है क्या? नहीं। तो मुझे दो लाख प्लस करना पड़ेगा, दो लाख प्लस करना पड़ेगा। तो चेक इशूड मतलब मैंने चेक तो दे दिया, मैंने चेक दिया तो मैंने माना मेरा पेमेंट कम हो जाएगा, मेरे बैंक अकाउंट से बैलेंस कम हो जाएगा, बट ये भाई साहब ने अभी तक चेक प्रेजेंट ही नहीं किया। जब तक चेक प्रेजेंट नहीं होगा तब तक मेरे बैंक से पैसा नहीं कटेगा। तो ये दो लाख क्या हो जाएंगे? प्लस। अब amount directly deducted, amount directly deducted. अब क्या हुआ था, मेरी ना पता है कार की ईएमआई थी, मेरी कार की ईएमआई थी, मैंने कार लोन पे लिया था, तो कार का पैसा इंस्टॉलमेंट में पे कर रहा था और इंस्टॉलमेंट को बोला जाता है ईएमआई। अब मेरी कार की ईएमआई मेरे अकाउंट से कटते जा रही थी एचडीएफसी के, मेरे एचडीएफसी के अकाउंट से कटते जा रही थी और मेरे को ध्यान ही नहीं, और मेरे को ध्यान ही नहीं कि मेरी ईएमआई कटते जा रही है। परफेक्ट। अब मैंने ईयर एंड पे देखा, यार साल भर में मेरी तीन लाख रुपए की ईएमआई कट चुकी है, जिसकी मैंने एंट्री पास की थी क्या? नहीं। क्या मैं बोल सकता हूं मेरे बैंक से डायरेक्टली कट गई है? बिल्कुल। तो वो पैसा जो मेरे बैंक से डायरेक्टली कट गया है बट मैंने उसकी एंट्री पास नहीं की है, सही कौन हमेशा? बैंक। बैंक नीचे हो गया, क्या मैंने एंट्री पास की है कि नहीं? तो मेरे को क्या करना पड़ेगा? एंट्री पास कर लो, माइनस कर लो। आई रिपीट, तीन लाख रुपए बैंक से कट गए तो मेरा बैंक नीचे हो गया। क्या मैंने अकाउंटिंग की है? क्या मैंने उसकी जनरल एंट्री पास की है? नहीं सर, तो आपको भी तीन लाख कम करना पड़ेगा। परफेक्ट, यस। अब मुझे पता चला कि मेरे अकाउंट में मेरा एक क्लाइंट है, उसने पैसा डायरेक्टली डिपॉजिट कर दिया, उसने डायरेक्टली पैसा डिपॉजिट कर दिया और गधे ने मेरे को बताया भी नहीं। मेरे क्लाइंट है, उसने डायरेक्टली पैसा डिपॉजिट कर दिया मेरे अकाउंट में, लेकिन मेरे को बताया नहीं। मैं बात बताऊं, जब मेरे बैंक अकाउंट में पैसा डिपॉजिट होगा तो बैंक का बैलेंस बढ़ेगा, बट मुझे पता है क्या? नहीं। तो मैंने अपना बैलेंस बढ़ाया क्या? नहीं। परफेक्ट। तो अब मैच करने के लिए मुझे भी अपना बैलेंस बढ़ाना पड़ेगा। परफेक्ट, यस सर। अब इसको एक काम करते हैं, लेट्स टेक इट चार लाख रुपए, लेट्स टेक इट चार लाख। मेरे को एंड में आंसर कितना लाना है आपका? आठ लाख।
कितना डिपॉजिट कर दिया उसने डायरेक्टली? एक लाख रुपए। अब अगर आप मैच करोगे ten minus one nine, nine plus two eleven, eleven minus four seven, seven plus one eight lakhs. तो I repeat what I said, I repeat what I said. ये वाला हाथ इज बैंक अकाउंट, ये वाला हाथ इज बैंक अकाउंट, और ये वाला हाथ है मेरे हिसाब से क्या होना चाहिए, बैंक क्या बोल रहा है और मेरे हिसाब से क्या होना चाहिए। अब मैंने एक चेक दिया, मैंने माना मेरा बैंक का बैलेंस कम हो जाएगा, तो मैंने जर्नल एंट्री मार दी, मैंने अपना बैंक, अपना बैलेंस कम कर दिया। क्या बैंक ने अपना बैलेंस कम किया है क्या? नहीं, क्योंकि आगे वाले ने चेक अभी तक लगाया ही नहीं है। देखो बात बताओ, मैंने माना मैंने चेक दिया तो मैंने माना पेमेंट कम हो जाएगा, बट क्या एक्चुअल में पेमेंट कम हुआ क्या? नहीं सर। तो मैच करने के लिए आपको प्लस करना पड़ेगा। तो cheque issued but not yet presented क्या होता है? Add back. अब नेक्स्ट, मैंने एक चेक डिपॉजिट किया, एक बंदे ने मेरे को चेक दिया था, मैंने वो चेक बैंक में लेके गया। क्या वो चेक अभी तक क्लियर हुआ है क्या? नहीं सर। बट जैसे उस बंदे ने मुझे चेक दिया था, मैंने अपने अकाउंट में दो लाख प्लस कर दिया। क्या एक्चुअल में चेक क्लियर हुआ क्या? नहीं। तो मैंने अपने अकाउंट में दो लाख प्लस कर दिया, सही कौन? बैंक। तो आपको नीचे आना पड़ेगा। तो cheque deposited but not yet clear क्या होता है? माइनस। अब मेरे बैंक अकाउंट में चार लाख रुपए कट गए, क्या मैंने उसकी एंट्री पास किया क्या? नहीं। मेरा अमाउंट से, मेरा अकाउंट से डायरेक्टली कट गए, क्या मैंने एंट्री पास किया क्या? नहीं। तो मैं वो बात बताओ, बैंक में तो कम हो गया बट मैंने एंट्री पास किया क्या? नहीं। सही कौन? हमेशा बैंक। तो आपको भी क्या आना पड़ेगा? नीचे। अब वंस अगेन बैंक में कुछ पैसा डायरेक्टली डिपॉजिट हो गया तो एक लाख प्लस, क्या मैंने उसकी अकाउंटिंग किया है क्या? नहीं। तो मेरे को बात बताओ, मैच करने के लिए मुझे भी क्या करना पड़ेगा? एक लाख प्लस। तो जिस दिन आप बोल दोगे बैंक सही है, जिस दिन आप बोल दोगे बैंक सही है, बात खत्म, आपकी जिंदगी सॉर्ट हो जाएँगे। बैंक सही है, बैंक ऊपर है तो आपको भी ऊपर जाना पड़ेगा, बैंक नीचे है तो आपको भी नीचे आना पड़ेगा, बैंक नीचे है तो आपको भी नीचे आना पड़ेगा, बैंक ऊपर है तो आपको भी ऊपर आना पड़ेगा। Perfect with this? Yes sir. Perfect with this? Yes sir. तो cheque deposited but not yet cleared has a effect of negative as per cash book. अब ये जो फाइनल बैलेंस आया, ये बैलेंस एज पर पासबुक है, ये बैलेंस एज पर पासबुक। अब मैं आपको एक चीज बताऊं, आपको शायद ये नहीं पता, हम एक मेथड निपटा चुके हैं और दूसरा मेथड निपटा। अब sir balance as per cash book से हम पासबुक चल रहे हैं, तो cheque deposit but not yet clear को माइनस कर रहे हैं हम, बिल्कुल। Cheque issued but not yet presented को प्लस कर रहे हैं, अमाउंट डायरेक्टली डिपॉजिटेड को प्लस, अमाउंट डायरेक्टली डिडक्टेड को माइनस कर रहे हैं। Perfect, yes. बट जिस वक्त आप बैलेंस एज पर पासबुक से स्टार्ट करोगे और आप एंड करोगे balance as per cash book पे। परफेक्ट, यस। तब याद रखना बैलेंस एज पर पासबुक कितना है? 8 lakh. Balance as per cash book कितना है? 10 लाख। परफेक्ट, यस। अब आपको कुछ नहीं करना है। जब आप कैश बुक से पासबुक में चल रहे थे तो ये नेगेटिव था, जब आप पासबुक से कैश बुक में चलोगे तो ये हो जाएगा पॉजिटिव, मतलब उल्टा। कैश बुक के हिसाब से सोचो, उल्टा कर दो। यहां पे प्लस है तो वहां पे क्या हो जाएगा? माइनस। यहां पे माइनस है तो वहां पे क्या हो जाएगा? प्लस। यहां पे प्लस है तो वहां पे क्या हो जाएगा? माइनस। मैं एड लेस मेथड से चलता हूं, add less, add less. Perfect, yes. तो अगर आप ऑब्जर्व करो, सीधा सीधा हिसाब है बेटा कि balance as per cash book अगर एक बार आ गया तो पासबुक उसका उल्टा है जस्ट। तो मेरे को किस पे कॉन्सेंट्रेट करना है? कैश बुक में। फिर मैं सोचूंगा अच्छा मेरा कैश बुक अगर स्टार्टिंग पॉइंट है तो cheque issued but not yet presented for payment add होता है, तो मैंने उसके हिसाब से पूरा लिख लिया। अब जैसे ही मैं क्वेश्चन बोल रहा है कि भाई साहब आपका balance as per cash book starting point नहीं है, बैलेंस एज पर पासबुक है जिससे आपको स्टार्ट करना है, तो माइनस को मैं क्या कर दूंगा? प्लस, प्लस को मैं क्या कर दूंगा? माइनस। परफेक्ट। तो हमारा ध्यान किस पे होना चाहिए? ये सीखने पे, और ये ऑटोमेटिकली आपको आ जाएगा। आपको इसके लिए अब होता क्या, एट टाइम्स आप चिंता करते हो sir balance as per passbook में प्लस होगा, कैश बुक में माइनस होगा। राजा कुछ नहीं, हम कैश बुक के हिसाब से पूरा सीखेंगे। जैसे ही हमने कैश बुक के हिसाब से सीख लिया उसका उल्टा, that is balance as per passbook के हिसाब से जब करेंगे। परफेक्ट, यस सर, बढ़े आगे, बिल्कुल। चल ये चीजें मैं बाद में आपके लिए लेके आऊंगा, 2 मिनट मेरे को कुछ और कवर करना है पहले। Sir from the following information, from the following information prepare bank reconciliation for Jindal Offset Limited, for Jindal Offset Limited. अब आपको क्वेश्चन में क्या गिवन है? Balance as per cash book, और आपको क्वेश्चन में क्या गिवन है? बैलेंस एज पर पासबुक। दोनों गिवन है क्या आपको? दोनों गिवन है, यस। लेकिन मेरे लिए हमेशा मैंने सीखा क्या है? Balance as per cash book. तो क्या मेरे पास वो डेटा अवेलेबल है? यस। तो I will start with balance as per cash book. I will start with balance as per cash book. अच्छा, balance as per cash book कितना है? 2,40,000। कितना बैलेंस है?
मतलब मेरे हिसाब से HDFC बैंक अकाउंट में कितना पड़ा हुआ है? दो लाख चालीस हजार रुपए। Perfect, yes. अब cheque issued but not yet presented. मैंने चेक इशू किया, जैसे ही मैंने चेक इशू किया मैंने माना मेरे बैंक अकाउंट से पैसा कम हो जाएगा, बट क्या एक्चुअल में कम हुआ क्या? नहीं सर, क्योंकि वो चेक अभी तक प्रेजेंट ही नहीं हुआ है। आगे वाले ने वो चेक के लिए अप्लाई ही नहीं किया कि उसको पैसा चाहिए। तो मैं बात बताऊं, सही कौन हमेशा? बैंक। तो आपको कहां आना पड़ेगा? ऊपर। तो ये आपका क्या है? Add plus. Perfect, yes. अब मैं क्यों लिख रहा हूं? क्योंकि वहां पे फॉर्मेट में लिखना है। यहां से मैं प्लस माइनस लिख दूंगा, वहां पे फॉर्मेट के अंदर लिखूंगा। Cheque deposited in bank but not yet cleared. मैंने बैंक अकाउंट में चेक डाल दिया, तो जैसे ही मैंने बैंक अकाउंट में चेक डाला मैंने माना मेरा बैलेंस बढ़ जाएगा, बट क्या एक्चुअल में बैलेंस बढ़ा क्या? नहीं सर, वो अभी तक क्लियर ही नहीं हुआ है। कौन सा हमेशा? बैंक। तो आपको नीचे आना पड़ेगा, यस सर। तो ये क्या हो जाएगा? माइनस। अब bank charges amounted to rupees three hundred. अब मेरे अकाउंट से तीन सौ रुपए कट गए, मेरे को एसएमएस ही नहीं आया। जैसे आपको आता है ना कि एसएमएस या account has been credited with interest सौ रुपए, दो सौ रुपए, हजार रुपए, दस हजार रुपए एक्सेट्रा। बट मेरे अकाउंट से इन्होंने तीन सौ रुपए काट लिए और मेरे को एसएमएस ही नहीं भेजा। मैं बात बताऊं, कहना है से मेरा बैंक तीन सौ रुपए से कम हो चुका है, बट क्या मैंने उसकी अकाउंटिंग की है? नहीं। सही कौन हमेशा? बैंक। तो आपको कहां जाना पड़ेगा? नीचे। तो ये क्या हो जाएगा? Minus. Interest credited by the bank एक हजार दो सौ पचास। अब मेरे बैंक अकाउंट में एक हजार दो सौ पचास का ब्याज आ गया है, इन्होंने मुझे एसएमएस ही नहीं भेजा कि मेरे बैंक में पैसा आ गया है। तो मैं बात बताऊं, सही कौन हमेशा? बैंक। तो मुझे कहां जाना पड़ेगा? ऊपर, that is plus. The balance as per passbook is two eight nine five zero. ये आपका फाइनल आंसर होना चाहिए। चलो एक काम करते हैं, चेक करते हैं। चेक इशूड, यहां पे दो ऐड है, यस दो ऐड है, तो ऐड मैंने वहां पे इसलिए एडलेस लिख दिया था। Add cheque issued, cheque issued but not yet presented, cheque issued but not yet presented. कितना है? One lakh thirty six thousand. कितना है? One lakh thirty six thousand. Perfect, yes. अब दूसरा इंटरेस्ट क्रेडिटेड बैंक में दोनों ऐड है, तो मैं ऐड वाले साथ में लिख रहा हूं। Add interest credited into bank.
Interest credited into bank कितना है? 1250। कितना है? 1250। परफेक्ट, यस। अब दो आइटम लेस के हैं, बिल्कुल sir. Cheque deposited but not yet cleared, इसको क्या करोगे? Less. Cheque deposited but not cleared, कितना अमाउंट है? 90,000 रुपीज। कितना अमाउंट है? 90,000 रुपीज। परफेक्ट। और लेस है तो I always put a bracket, less है तो I always put a bracket. क्यों? मेरे को याद रहता है ब्रैकेट मतलब नेगेटिव। कभी भी एग्जाम में अगर मैं घाई घाई में हूं और यहां पे अगर ब्रैकेट नहीं डला हुआ है, मैं क्या करता हूं, कभी कभी प्लस कर देता हूं। परफेक्ट। इसलिए मैं क्या करता हूं, टू अवॉइड दैट मिस्टेक, मैं हमेशा यहां पे क्या डाल के रखता हूं, ब्रैकेट। नेक्स्ट, बैंक चार्जेस 300 रुपए, बैंक चार्जेस 300 रुपए। परफेक्ट, यस। चलो करते हिसाब किताब, मेरा कैलकुलेटर मिल गया। 1,36,000 प्लस 1250, 1,37,250 और ये हो जाएगा 90,300 नेगेटिव। तो यहां पे राजा क्या आएगा? बैलेंस एज पर पासबुक। चल 2,40,000 plus one thirty seven two fifty minus ninety thousand, two lakh eighty seven thousand two fifty, two lakh eighty seven thousand two fifty. और यहाँ पे क्या आपको उतना ही दिख रहा है? ओ सर यहाँ कुछ तो भी गड़बड़ है, two eighty six nine fifty है यहाँ पे तो। रुको एक बार मेरे को कैलकुलेशन चेक करने दो मेरा। 2,40,000, ये एक छत्तीस ही है ना, एक छत्तीस, एक हजार दो सौ पचास, नब्बे और तीन सौ, तो दो लाख चालीस हजार plus one thirty seven two fifty minus नब्बे हजार तीन सौ, two eighty six nine fifty. देख रहे हो, सब कुछ सही होते भी कैलकुलेटर में मैंने कुछ गलत फिगर पंच कर दिया और मेरा आंसर चेंज हो गया। एट टाइम्स क्या होता है, ये कैलकुलेटर सब दूसरे हैं, मेरा ऑफिस का कैलकुलेटर जो मैं यूज करता था वो बहुत प्यारा वाला है, ये दूसरा वाला है, अब वो ऑफिस से लाना होता नहीं है। चले आगे, कुछ नहीं था, मेरा कैलकुलेशन में एरर था। Perfect with this, yes sir. सबको समझा राजा? 286 950 यहां पे भी एंड 286 950 वहां पे भी। अब सर ये तो आपने balance as per cash book, इसी को कन्वर्ट करके बताओ।
अगर क्वेश्चन में आपको बोलता था start with balance as per passbook, अगर क्वेश्चन बोलता था start with balance as per passbook, perfect, yes, तो कितना होता था 286,950, कितना होता था 286,950। एक काम करो, पहले दो मिनट रुक जाओ, अब इसका आप स्क्रीनशॉट लो, इसका आप स्क्रीनशॉट लो, एक मिनट स्क्रीनशॉट लो, आप लिया, यस सर। अब मैं इसी क्वेश्चन को कन्वर्ट कर रहा हूं पासबुक से कैश बुक में। अब क्वेश्चन बोलता था start with balance as per passbook, start with balance as per passbook, तो बैलेंस एज पर पासबुक कितना है 286,950, बैलेंस एज पर पासबुक कितना है 286,950, परफेक्ट, यस। अब सर पासबुक मतलब उल्टा हो जाता है, पासबुक मतलब क्या हो जाता है उल्टा, कैश बुक का उल्टा इज पासबुक। सर जो ऐड हुए हैं वो सारे क्या हो जाएंगे अब लेस, जो ऐड हुए वो सारे के सारे क्या हो जाएंगे अब लेस। मेरे को बात बताओ, क्या मुझे दिमाग लगाना पड़ा क्या ऐड को लेस बोलने के पहले? नहीं सर, बिकॉज आपने कैश बुक के हिसाब से सही कर दिया है। अब कैश बुक का उल्टा क्या है पासबुक, तो आपको कैश बुक के साथ सोचना है और उसका उल्टा करना है। कैश बुक के हिसाब से ये दोनों ऐड थे, इसका उल्टा होता है लेस, और कैश बुक के हिसाब से ये दोनों लेस थे, तो अब उल्टा करना है तो क्या करूंगा ऐड, परफेक्ट, यस सर। तो यहां पे अब हम यहां इसको ब्रैकेट डाल देंगे और ये दोनों figure will be the positive figures, 90,000 positive और 300 नेगेटिव, सॉरी 300 भी पॉजिटिव, तो ये कितना हो गया 90,300, और आपका फाइनल आंसर कितना आना चाहिए 2,40,000। फाइनल आंसर कितना आना चाहिए 2,40,000 रुपए। ये हो जाएगा balance as per cash book. Are you observing कि कितना सिंपल है? अगर आपको balance as per cash book करने आ गया तो पासबुक उसका जस्ट उल्टा है, आपको लोड लेने का नीड ही नहीं है। तो आपको लाइफ में हमेशा किस चीज पे कॉन्सेंट्रेट करना है बीआरएस सीखने में? Balance as per cash book से बैलेंस एज पर पासबुक पहुंचना, और जिस वक्त वो बोलेगा पासबुक से चालू करो, हम उसका क्या कर देंगे उल्टा। That's it, life is sorted in BRS. Perfect, yes sir. चलो इसका स्क्रीनशॉट लो आप, डन, यस सर। अगरा डर लग गया। चलो आगे मूव करते हैं। अब जो मैं टॉपिक छोड़ के आया था सर, ये अब एट टाइम्स आपको क्वेश्चन बोलता है, एट टाइम्स आपको क्वेश्चन बोलता है फेवरेबल बैलेंस, और दूसरा क्या बोलता है? Unfavourable balance, R A B L E, favourable balance as per cash book या debit balance as per cash book या positive balance as per cash book. Favourable, debit, positive ये बोलता है। कभी-कभी अनफेवरेबल बोलता है, क्रेडिट बोलता है, नेगेटिव बोलता है, ओवरड्राफ्ट बोलता है या अनफेवरेबल बोलता है। Perfect, balance as per cash book. Sir इसका मतलब क्या होता है फेवरेबल अनफेवरेबल? राजा मेरे को बात बताओ, मेरे पास एक बैंक अकाउंट है, मैं क्या अज्यूम करूंगा जब भी मैं पैसा जमा करता हूं, जब भी मैं अपने बैंक अकाउंट में पैसा डालता हूं तो मैं एंट्री क्या पास करता हूं? Bank account debit, bank account debit to client, अगर क्लाइंट पैसा देगा तो, या मेरे को कोई और सोर्स से आ रहा है टू अदर, जहां से पैसा आ रहा है। कहना है मैं ऑलवेज अज्यूम करूंगा मेरा बैंक अकाउंट का डेबिट साइड ज्यादा रहना चाहिए। बैंक अकाउंट का डेबिट ज्यादा मतलब बैंक अकाउंट में बैलेंस पड़ा हुआ है, मतलब बैंक अकाउंट में बैलेंस पड़ा हुआ है। परफेक्ट। अब याद रखना अगर मेरे लिए कोई चीज डेबिट है तो आगे वाले के लिए वो चीज क्या है? क्रेडिट। ध्यान दो एवरीवन, अगर मेरे लिए कोई चीज डेबिट है तो आगे वाले के लिए वो चीज क्या है? क्रेडिट। एग्जाम्पल के लिए यहां पे मिस्टर ए है, मिस्टर ए का क्या है? H D F C bank account. क्या है? H D F C bank account. अब मिस्टर ए के H D F C bank account में 10 लाख पड़े हुए हैं, तो मतलब कहना है से इट्स अ एसेट। अरे मिस्टर ए के लिए बैंक अकाउंट क्या है? एक एसेट, और एसेट में हमेशा कौन सा बैलेंस रहता है? Debit balance. एसेट में हमेशा कौन सा बैलेंस रहता है? Debit balance. Perfect, yes. अब when I talk about HDFC Bank, when I talk about HDFC Bank, HDFC Bank में मिस्टर ए का अकाउंट, वो लोग भी बोल रहे हैं 10 लाख रुपए, वो लोग भी कितना बोल रहे हैं? 10 लाख। अगर एक के लिए एसेट है तो दूसरे के लिए क्या हो जाएंगी वो? लाइबिलिटी। अगर एक के लिए वो एसेट है दूसरे के लिए क्या हो जाएंगी? लाइबिलिटी। तो लाइबिलिटी में हमेशा कौन सा बैलेंस रहता है? Credit balance. तो क्या मुझे यही चाहिए जिंदगी भर मेरा डेबिट ज्यादा हो बैंक अकाउंट में और क्रेडिट कम हो? हाँ या ना? यस। तो this debit is known as a favourable balance, favourable balance. जिस वक्त बेटा अगर ये क्रेडिट हो गया, क्रेडिट मतलब होता है लाइबिलिटी, बैलेंस शीट के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या होता है? लाइबिलिटी। तो अज्यूम कर लेना मैंने क्या लिया है बैंक से लोन, मैंने क्या लिया है बैंक से लोन। परफेक्ट, यस सर। तो अब फेवरेबल अनफेवरेबल की कथा अगर मैं एक शब्द में बताऊं।
Balance as per cash book, अगर क्वेश्चन बोलता है डेबिट बैलेंस या क्वेश्चन बोलता है favourable balance, that means a positive figure, that means a positive figure, that means a positive. Perfect, yes. अगर ये बोल देता है क्रेडिट फिगर या ओवरड्राफ्ट या unfavourable, that means a negative figure, that means a negative figure. Perfect, yes sir. Balance as per passbook में अगर डेबिट है तो वो फेवरेबल रहेगा, क्रेडिट है तो वो क्या कहलाएगा, ओवरड्राफ्ट ऑब्लिक अनफेवरेबल। और सर इसका उल्टा है balance as per passbook. Sir cash book का उल्टा क्या चलता है, पासबुक। अगर पासबुक में क्रेडिट बैलेंस है तो वो क्या कहलाता है, फेवरेबल, और वो figure but obvious will become positive, favourable become always positive. And अगर बैलेंस एज पर पासबुक में डेबिट है या ओवरड्राफ्ट है या क्वेश्चन बोलता है अनफेवरेबल, तो that is a negative sign, that is a negative. Perfect, yes sir, perfect, yes sir. मेरे लिए डेबिट फेवरेबल है और बैंक के लिए क्रेडिट फेवरेबल है, क्योंकि हमेशा उल्टा ही रहता है। अगर मेरे लिए क्रेडिट अनफेवरेबल है तो बैंक के पॉइंट ऑफ व्यू से debit is unfavourable. Perfect with this, take a screenshot of this. ये आपको क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। Favourable balance as per cash book means a positive balance, unfavourable means a negative, overdraft means a negative as per cash book. Sir favourable as per passbook हमेशा क्या रहेगा, क्रेडिट, हमेशा क्या रहेगा, क्रेडिट। अनफेवरेबल हमेशा क्या रहेगा, डेबिट। और अनफेवरेबल बोले तो नेगेटिव और फेवरेबल बोला तो positive. Perfect, take a screenshot of this everyone, take a screenshot of this. मैं हट रहा हूं स्क्रीन से। डन, ले लिया बेटा, यस सर। अब एक और चीज बात, ये मैं लिख दिया आपके लिए। डेबिट बैलेंस मतलब आपके लिए क्या रहता है, फेवरेबल, आपके लिए क्या रहता है, फेवरेबल।
आपके लिए क्या रहता है? फेवरेबल। परफेक्ट, यस। और अगर क्रेडिट बैलेंस है तो वो आपके लिए क्या है? अनफेवरेबल। वो आपके लिए क्या है? ओवरड्राफ्ट। वो आपके लिए क्या है? ओवरड्राफ्ट। परफेक्ट, यस सर। चले आगे, बिल्कुल सर। चले आगे, बिल्कुल सर। चल ये डायग्राम इस पे भेज दे, कहा गया ये आपका जो बनाया मैंने ये उसका समरी है। परफेक्ट सर। अगर कैश बुक में डेबिट बैलेंस है, आई रिपीट, अगर कैश बुक में डेबिट बैलेंस है, अगर कैश बुक में डेबिट बैलेंस है, it's a favourable, it's a positive. अगर कैश बुक में क्रेडिट बैलेंस है, it's a overdraft, it's a negative, it's a unfavourable. अगर पासबुक में क्रेडिट है, बहुत अच्छा, पासबुक में क्रेडिट है बहुत अच्छा, क्योंकि मेरे लिए डेबिट, पासबुक के लिए क्रेडिट। बट अगर मेरे लिए क्रेडिट है तो पासबुक के लिए वो चीज क्या हो जाएँगी? Debit. Perfect with this, yes. Passbook के लिए डेबिट हमेशा अनफेवरेबल रहता है और क्रेडिट हमेशा फेवरेबल। मेरे लिए उसका उल्टा, मेरे लिए हमेशा डेबिट फेवरेबल है और क्रेडिट अनफेवरेबल है। परफेक्ट। इसका भी अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो ले सकते हो, बट आई से ये एक बेटर अच्छा डिस्क्लोजर है उसी चीज का। यस सर, यस बेटा, फॉर श्योर। अब लास्ट ध्यान दो before I start the next question. Sir ने क्या सीख लिया? अगर balance as per cash book आपको गिवन है, balance as per cash book आपको गिवन है, उसका उल्टा क्या रहता है? पासबुक। उसका उल्टा क्या रहता है? Passbook. Positive will become negative, negative will become positive, positive will again become negative and negative will become positive. अब चेक पॉइंट, अरे मैंने गलत जगह लिख दिया, सॉरी, मैंने ओवरड्राफ्ट में लिख दिया। नेगेटिव, पॉजिटिव, नेगेटिव, पॉजिटिव। अब मैं पूरा कॉलम फिल कर रहा हूं आपके लिए। अब ओवरड्राफ्ट, अब राजा ओवरड्राफ्ट, सर ओवरड्राफ्ट का मतलब क्या रहता है? राजा ओवरड्राफ्ट का मतलब रहता है डेबिट बैलेंस की credit balance. Sir overdraft as per cash book मतलब होता है क्रेडिट। क्रेडिट मतलब क्या होता है? अनफेवरेबल। और अनफेवरेबल मतलब, अनफेवरेबल मतलब क्या होता है? Negative balance. अनफेवरेबल मतलब क्या होता है? नेगेटिव बैलेंस। अनफेवरेबल मतलब क्या होता है? Negative balance. बट मैं आपको कुछ दिखाना चाहूंगा, अब दिखाने के लिए नेट मैंने कनेक्ट नहीं किया है। ओह चलो, हम जब क्वेश्चंस करेंगे मैं तो आपको बताता हूं। Can I say overdraft is a negative balance? Yes sir, overdraft is always a negative balance. तो can I say balance अगर ओवरड्राफ्ट एज पर आपको कैश बुक गिवन है तीन लाख रुपए, overdraft as per cash book कितना गिवन है, तीन लाख रुपए। तो जब भी मैं चालू करूंगा balance as per cash book, can I write here overdraft balance as per cash book? Yes sir, आप लिख सकते हो overdraft balance as per cash book. थोड़ा अरेंज करने दो इसको। अगर क्वेश्चन में बोला हुआ है overdraft as per cash book कितना है, तीन लाख रुपए। अब मैं बात बताओ, ओवरड्राफ्ट का मतलब क्या होता है, अनफेवरेबल। और अगर कैश बुक के हिसाब से अनफेवरेबल है तो कहना है it's a negative figure. Yes sir, overdraft हमेशा नेगेटिव रहता है। तो मेरे को तीन लाख को ब्रैकेट में लिखना चाहिए। यस, तीन लाख को ब्रैकेट में लिखना चाहिए। और cheque issued but not yet presented will become positive, जो करता है, and cheque deposited but not yet clear will become negative, जो करते आए हैं आज तक। बट नहीं, आईसीएआई बोला हम ऐसा नहीं चलेंगे, ये हम नहीं कर सकते, हम ऐसा नहीं करेंगे। तो आईसीएआई ने क्या बोला, ये भली overdraft balance as per cash book हो, तीन लाख हो नेगेटिव, बट हम पॉजिटिव फिगर से शुरू करेंगे। हम नेगेटिव होते हुए भी क्या करेंगे, पॉजिटिव फिगर से शुरू करेंगे। अब मैं बात बताओ, आईसीएआई को लिखना था तीन लाख नेगेटिव, उसने लिख दिया उसी को तीन लाख पॉजिटिव। तो कहना है से मेरा तो पूरा उल्टा पुल्टा हो गया। जो मैं चीज को पहले प्लस करता था अब क्या करूंगा, माइनस, और जो चीज को माइनस करूंगा वो क्या करूंगा आप, प्लस। क्योंकि आईसीएआई ने उल्टा कर दिया तो मेरे को भी हर चीज उल्टी करनी पड़ी। I have to reverse uno, इधर ऊनो हो गया, टेक्निकली ऊनो हो गया। आईसीएआई ने बोला तीन लाख नेगेटिव है, बट मैं आंसर में स्टार्ट करूंगा तो मैं तीन लाख पॉजिटिव लिख के स्टार्ट करूंगा, भली वो फिगर नेगेटिव है। तो आईसीएआई ने ऊनो कर दिया मेरे साथ, आईसीएआई ने रिवर्स कर दिया। तो भाई साहब अगर आईसीएआई ने रिवर्स किया तो मैं भी रिवर्स कर दूंगा, मैं positive will become negative and negative will become positive. Perfect, yes sir. तो ओवरड्राफ्ट क्या रहता है, ओवरड्राफ्ट जस्ट उल्टा रहता है नॉर्मल का। तो ये नेगेटिव है, positive will become negative, negative will become positive, क्योंकि क्या है ओवरड्राफ्ट, और आईसीएआई ने मेरे साथ ऊनो खेल दिया। वैसे तो यही रहना चाहिए थे, वैसे क्या रहना चाहिए था, यही रहना चाहिए था, बट आईसीएआई ने मेरे साथ ऊनो कर दिया तो मेरे को क्या करना पड़ रहा है, reverse. Positive will become negative and negative will become positive. तो sir balance as per passbook का ओवरड्राफ्ट भी उल्टा होगा, बट किसका उल्टा होगा, यहां पे। Perfect sir, balance as per cash book है, यस, उसका उल्टा पासबुक, तो पॉजिटिव will become negative. अब ओवरड्राफ्ट है, आईसीएआई रिवर्स खेलता है, आईसीएआई उनो खेलता है, तो negative will become positive, positive will become negative, positive negative.
तो इन शॉर्ट अगर मैं बोलूं आज के बाद, आज के बाद अगर आपको सोचना है balance as per cash book, अगर क्वेश्चन में आ गया ओवरड्राफ्ट तो आपने कैश बुक में पॉजिटिव सोचा तो आप ओवरड्राफ्ट के लिए क्या सोचोगे, negative automatically. Sir balance as per passbook is the starting point. Sir अगर आपने कैश बुक में पॉजिटिव सोचा है तो पासबुक में क्या हो जाएगा, उल्टा। तो कहना है से ये दोनों आखिर सेम फिगर्स के साथ है, सेम साइंस के साथ है, यस सर। तो आज के बाद आपका सॉर्टेड है। In short balance as per cash book and overdraft as per passbook has the same effect, और बैलेंस एज पर पासबुक अगर आप ऑब्जर्व करोगे, balance as per passbook and overdraft as per cash book is the opposite balance as per cash book. ये उल्टा चलता है और ये दोनों के साइन सेम है, ये दोनों के साइन सेम है। क्वेश्चन के साथ बेटा इसका बेटर अंडरस्टैंडिंग आएगा आपको। आई वंस अगेन से क्वेश्चन के साथ क्या आएगा इसका बेटर अंडरस्टैंडिंग। वापस बोल रहा हूं, आपका सोचना क्या होना चाहिए, balance as per cash book, उसका उल्टा overdraft as per cash book, उसका उल्टा बैलेंस एज पर पासबुक। बस सॉर्टेड है, बात खत्म। अब balance as per cash book के साथ सोचो, ओवरड्राफ्ट आया तो उसका उल्टा कर दो, overdraft as per cash book आया तो उसका उल्टा कर दो। अगर passbook is the starting point आप उसका उल्टा कर दो, आपको चिंता करने का नीड नहीं है। परफेक्ट, यस सर। चलो स्टार्ट करते हैं question. We are done with question number 1, और जैसे जैसे क्वेश्चंस में हम आगे बढ़ेंगे आपकी clarity on what I am saying increase होंगी। Question will give you a better understanding मैं क्या बोलना चाह रहा हूं। अब एक काम करो, ये क्वेश्चन आप 2 मिनट खुद से ट्राई करो। आपका काम क्या है, सिर्फ बाजू में मेरे को बताना है। आपका काम है सिर्फ कमेंट सेक्शन में ये पोस्ट करना कि फर्स्ट प्लस है कि फर्स्ट माइनस है, सेकंड प्लस है कि सेकंड माइनस। आपको सिर्फ क्या करना है, कमेंट सेक्शन में पोस्ट करना है। 1 प्लस, एग्जांपल दे रहा हूं, 2 minus, 3 minus, 4 plus, 5 minus. Perfect. ऐसा अगर आप पोस्ट कर दोगे और then you check the answer with me. अब टेक्निकली या क्या है, हम्म, the bank passbook of Namrata showed a balance of one lakh fifty thousand. Yes, showed a balance of one lakh fifty thousand, while balance as per cash book showed one lakh twelve thousand. अब देखो पासबुक में क्रेडिट तो कहना है ऐसे मेरे लिए डेबिट है, कैश बुक में डेबिट मतलब होता है फेवरेबल, कैश बुक में डेबिट मतलब क्या होता है फेवरेबल, और पासबुक में क्रेडिट मतलब क्या होता है फेवरेबल। तो दिस इज फेवरेबल, तो ये क्या हो जाएगा आपका पॉजिटिव। दैट्स इट। अब मेरे को कहां से कहां चलना है, कैश बुक से पासबुक चलना है। कहां चलना है, कैश बुक से पासबुक।
आप प्लस माइनस लिखोगे और कमेंट सेक्शन में डालोगे। I am, मैं हट रहा हूं यहां से आपके लिए, बट मेरे को इसका आंसर कमेंट सेक्शन में फॉर श्योर चाहिए। I am expecting answer guys. Perfect, yes, चलो जल्दी करो। Done with question guys. Sir थोड़ा सा गलती जा रही थी, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे लग रहा था, बट स्टिल वी ट्राइड। अब I once again give a fresh brief. Debit balance in cash book is known as a favourable balance और credit balance in passbook is also known as favourable. और फेवरेबल मतलब क्या होता है? पॉजिटिव। सर इन क्वेश्चन में हम स्टार्ट कहां से करेंगे? हम स्टार्ट करेंगे जब दोनों ऑप्शन है तो will always prefer balance as per cash book, will prefer balance as per cash book. चलो स्टार्ट करते हैं। Balance as per cash book, कितना बैलेंस गिवन है चेक करते हैं। Sir balance as per cash book एक लाख बारह हजार पचास, एक लाख बारह हजार पचास, एक लाख बारह हजार पचास। परफेक्ट। आगे बढ़ते हैं। शी इशूड चेक, नम्रता ने चेक दिया। परफेक्ट, नम्रता ने चेक दिया। चेक क्यों दिया? जब भी मैं किसी को चेक देता हूं मैं क्या चाहता हूं कि तू बैंक जा और ये पैसा निकाल ले, हाँ है ना, तू बैंक जा और ये पैसा अपने अकाउंट में डलवा ले। परफेक्ट, यस। मैंने चेक इशू किया, कितने का इशू किया? 80,000, out of which only 32,000 was presented. ध्यान दो राजा इधर क्या बोलना चाह रहा है वो, मैं इसका एक लेता हूं। Out of 80,000, out of 80,000 present कितना हुआ है? 32,000। क्या मेरे को प्रेजेंट वाले से लेना देना है क्या? नहीं सर, हमको लेना है cheque issued but not presented, but not presented. और जो नॉट प्रेजेंटेड रहता है वो क्या होता है? एज पर कैश बुक के हिसाब से ऐड। कितना हो गया सर? ये हो गया 48,000। कितना हो गया? 48,000। परफेक्ट, यस सर। तो यहां आपका आ जाएगा 48,000। मैं यहां पे लिख देता हूं ऐड, ऐड कितना करना है? 48,000। सबको समझा राजा? बिल्कुल सर। हमको क्या चाहिए? Cheque issued but not presented. कितना है वो? सिर्फ और सिर्फ 48,000। 80,000 के चेक्स थे, 32,000 प्रेजेंट हो गए, मतलब 32,000 का अमाउंट बैंक से निकल गया, बट अभी भी 48,000 का निकलना बाकी है। मैंने माना मेरा बैलेंस कितने से कम होगा? 80 से, बट एक्चुअल में कितने से कम होगा? 32 से। अब डिफरेंस विल बी 48, 48 से आपको प्लस करना पड़ेगा। परफेक्ट, यस।
She received a cheque of 5000 which she recorded in her cash book but forgot to deposit. मेरे को एक बात बताओ राजा, आपने मेरे को एक चेक दिया, मैंने वो चेक अपने पास रख लिया, एंट्री मार दिया bank account debit to Prateek, exam के लिए bank account debit to Prateek. अच्छा मैं बात बताओ, चेक मेरे पास रखने से बैंक अकाउंट में पैसा आ जाएगा क्या? नहीं बेटा, आपको उसके लिए बैंक जाना पड़ेगा, बैंक में चेक डिपॉजिट करना पड़ेगा, तभी आपके अकाउंट में पैसा आएगा ना। तो अब आपने क्या किया, आपने अपने अकाउंट में बैलेंस बढ़ा दिया, बट क्या बैंक में बैलेंस बढ़ा है क्या वो? नहीं, क्योंकि आपने चेक डिपॉजिट ही नहीं किया। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, माइनस। तो ये क्या हो जाएगा आपका, less 5000, less 5000। Perfect. A cheque of 22 deposited has not been cleared. Can I say check deposited but not yet cleared? मैंने माना मेरा 22,000 से बैलेंस बढ़ गया, बट सर अभी तक तो क्लियर ही नहीं हुआ, तो बढ़ा कैसे? बैंक में पैसा आया क्या? नहीं, तो कम करना पड़ेगा। तो 22,000 will be minus. Mister Gupta deposited an amount of 15,700 in her bank which was not recorded by her. Gupta ji आए, मेरे बैंक अकाउंट में पंद्रह सात सौ डाल के चले गए, सॉरी मेरे बैंक अकाउंट में पंद्रह सात सौ डाल के चले गए। क्या मेरे को एसएमएस आया क्या बैंक से? नहीं सर। तो मेरे को पता चला क्या? और गुप्ता जी इतने नालायक है, मेरे को पता ही भी नहीं मेरे अकाउंट में पैसा डाले, हाँ है ना? तो मेरे को बात बताओ, मेरा बैंक का बैलेंस 1500 से बढ़ गया, क्या मैंने उसकी अकाउंटिंग किया है क्या? नहीं, तो मुझे भी 1500 से बैलेंस बढ़ाना पड़ेगा। ये क्या है आपका add. Next, bank has credited interest of 1500 while charging 250 as bank charges. अब बैंक ने क्या किया है, बैंक ने 1500 का इंटरेस्ट दिया, मेरे को निकम्मों ने बताया ही नहीं, मेरे को निकम्मों ने बताया नहीं, तो मेरा बैंक का बैलेंस 1500 से बढ़ गया। क्या मैंने बढ़ाया क्या? नहीं। क्या मैंने अकाउंटिंग किया क्या? नहीं। तो अज्यूम करो आपको भी बढ़ाना पड़ेगा। फिर बैंक ने 250 रुपए कम कर दिए, नालायकों ने मेरे को एसएमएस ही नहीं भेजा कि आपका बैंक का बैलेंस 250 से कम हो गया। अब बैंक से कि मैं सही, बैंक से हमेशा, तो मेरे को भी कहना पड़ेगा नीचे, तो 1500 ऐड और 250 माइनस। तो ऐड वाले सब साथ में ले लेते हैं, गुप्ता और इंटरेस्ट ऐड, फिर amount directly deposited by Gupta, कितना आउट गुप्ता ने जमा कर दिया? 15,700। ऐड इंटरेस्ट डायरेक्टली क्रेडिटेड, कितना है वो? 1500 रुपए। कितना है वो? 1500। परफेक्ट। पंद्रह सात सौ, हम्म, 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 पंद्रह सात सौ और 1500, यस, ये दोनों ऐड है। अब लेस की बात करते हैं। Less cheque deposited but not yet cleared. कितने का अमाउंट है सर? वो अमाउंट है बाईस हजार, वो अमाउंट है बाईस हजार। नेक्स्ट, और क्या लेस है? शी रिसीव्ड अ चेक, हाँ, ऑफ five thousand, cheque received but not deposited, पांच हजार। आपको रेलेवेंस समझ रहा है मैं प्लस माइनस क्यों लिखता हूं? ताकि मैं वहां फॉर्मेट में लिख सकूं। परफेक्ट, यस। और आखिर में और क्या माइनस बचा है? ये ढाई सौ bank charges, bank charges account में से डायरेक्टली कट गए ढाई सौ रुपए। चलो हिसाब किताब करते हैं। कैलकुलेटर कहाँ गया अपना? ये रहा। फोर्टी एट थाउजेंड प्लस पंद्रह सात सौ प्लस पंद्रह सौ कितना हो गया? Sixty five thousand two hundred. कितना हो गया? Sixty five two hundred. बाईस हजार प्लस पांच हजार सत्तावीस, सत्तावीस दो सौ पचास, सत्ताईस दो सौ पचास नेगेटिव। तो आपका फाइनल आंसर आया balance as per passbook one one two zero five zero plus sixty five two hundred minus twenty seven two fifty, एक लाख पचास हजार रुपए बैलेंस एज पर पासबुक। क्या ये पॉजिटिव बैलेंस है? Yes, means it's a favourable balance. और यहां पे आपका आंसर था एक लाख पचास हजार, henceforth matched. Perfect, yes sir. चलते टुवर्ड्स दी नेक्स्ट क्वेश्चन। ये तो हो गया। चलो, from the following information ascertain what should be the balance that would appear in bank passbook. Perfect. अब ध्यान दो, ध्यान दो, ध्यान दो। पहली लाइन पढ़ो, बैंक ओवरड्राफ्ट। पहली लाइन पढ़ो, बैंक ओवरड्राफ्ट। सर ओवरड्राफ्ट मतलब क्या होता है? सर ओवरड्राफ्ट मतलब होता है नेगेटिव। ओवरड्राफ्ट मतलब क्या होता है? नेगेटिव। Perfect, yes. तो सर आपने जो सिखाया उसको दो मिनट समझ के चलते हैं। भूल जाओ ये ओवरड्राफ्ट है या ओवरड्राफ्ट नहीं है, ये बैलेंस एज पर पासबुक है कि balance as per cash book है, ये लाइन को भूल जाओ, ठीक है। ये लाइन सर मैं भूल गया। अब जो बाकी इंफॉर्मेशन है वहां पे आप किसके हिसाब से सोचोगे?
कैश बुक के हिसाब से जो अभी तक हम करते आए हैं। जैसा मैं बोल रहा हूं राजा वैसा ही करना, भूल जाओ पहली लाइन क्या है, balance as per cash book है कि बैलेंस एज पर पासबुक है कि overdraft as per cash book है कि ओवरड्राफ्ट एज पर पासबुक है, भूल जाओ, ये दुनिया में रहो मत। परफेक्ट, यस। जो नीचे गिवन है बस वहां अपना दिमाग दौड़ाओ कि वो कैश बुक के हिसाब से प्लस होगा कि कैश बुक के हिसाब से माइनस होगा। एक मिनट कैलसी रख देता हूं, चलो रख दिया, हाँ स्टार्ट करते हैं। पहला, interest on overdraft for six months ending thirty first December 160 entered in passbook. ये बोल रहा है ओवरड्राफ्ट का ब्याज है, ओवरड्राफ्ट का ब्याज है एंटर्ड इन पासबुक, तो कहना है वो कैश बुक में एंटर नहीं हुआ है। बिल्कुल sir. Bank charges, interest on bank, ये नॉर्मली पासबुक में एंटर होते हैं, कैश बुक में नहीं होते। अब ध्यान दो, इंटरेस्ट ऑन ओवरड्राफ्ट मैंने इंटरेस्ट पे किया है, कितने का पे किया है? एक सौ साठ रुपए का। अब हुआ क्या, मेरे बैंक अकाउंट में से एक सौ साठ कम हो गए, बट क्या मैंने उसकी अकाउंटिंग किया है क्या? नहीं सर, क्योंकि आपको पता ही नहीं था, तो आप अकाउंटिंग कैसे करोगे? बिल्कुल। अब कौन से हमेशा बैंक, तो आपको एक सौ साठ क्या माइनस करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा? माइनस। परफेक्ट, यस। बुक छोड़ो, आप जो भी रेफर कर रहे हो दो मिनट के लिए छोड़ो, पहले ध्यान दो मैं क्या समझा रहा हूं। मैं कौन सा पॉइंट ऑफ व्यू सोच रहा हूं जो आज तक सोचते आया हूं, balance as per cash book के हिसाब से। ये अमाउंट डायरेक्टली मेरे बैंक में से कम हो गया है। परफेक्ट, ये अमाउंट डायरेक्टली मेरे बैंक में से कम हो गया तो मुझे भी क्या करना पड़ेगा? कम। Bank charges of 400 debited in passbook only. वापस बोल रहा हूं, बैंक चार्जेस है चार सौ रुपए कम हो गए, कहां से कम हो गए? बैंक अकाउंट से डायरेक्टली। क्या मुझे उनका एसएमएस आया? नहीं सर, एसएमएस नहीं आया तो सर अब रेक्टिफाई करने के लिए, सही करने के लिए आपको भी नीचे आना पड़ेगा। तो ये चार सौ भी क्या है? Minus. Cheque issued but not cashed prior to thirty first December two thousand nineteen. अब आप पासबुक कौन से तारीख को बना रहे हो? बीआरएस। सर हम बीआरएस बना रहे हैं थर्टी फर्स्ट दिसंबर टू थाउजेंड नाइनटीन। उसके पहले आपने चेक इशू किए थे ग्यारह लाख सिक्सटी एट थाउजेंड। कितने के इशू किए थे? इलेवन लाख सिक्सटी थाउजेंड। मैंने इशू किया है, मैं क्या चाहता हूं आगे वाला प्रेजेंट करे और आप पैसा ले ले। बिल्कुल यस। बड़ो नालायक ने नॉट कैश का मतलब होता है नॉट प्रेजेंटेड। अब एक काम करो, make a note, not presented का आईसीएआई किस किस नाम से लिखता है मैं आपको बताते जाऊंगा, आप वहां नोट करते जाओगे। परफेक्ट। नॉट प्रेजेंटेड को वो क्या लिखता है? Not cashed. Cheque issued but not presented कितने हैं? Eleven lakh sixty thousand. Sir मैंने माना मेरा बैलेंस कम हो जाएगा, बट एक्चुअल में बैंक का बैलेंस कम हुआ क्या? नहीं, बिकॉज गधे ने अभी तक चेक दिया ही नहीं बैंक में, तो बैंक के पैसा कटेगा कैसे? बिल्कुल, तो मैंने माना मेरा बैलेंस कम हो गया, बट एक्चुअल में कम हुआ क्या? नहीं। तो मुझे क्या करना पड़ेगा? कौन सही? बैंक सही। तो मुझे क्या करना पड़ेगा? प्लस। मुझे क्या करना पड़ेगा? प्लस। परफेक्ट, यस। अब cheque paid into bank, cheque paid, paid मतलब क्या होता है? डिपॉजिट। अब बाजू में एक और नोटेशन बनाओगे, चेक डिपॉजिट को किस किस नाम से आईसीएआई लिखता है? चेक पेड के नाम से भी लिखता है चेक डिपॉजिटेड को। Cheque deposited but not yet cleared of before thirty first December कितना है? Twenty two lakh seventy thousand, seventeen thousand. मैंने माना मेरा बैलेंस बढ़ जाएगा, क्या एक्चुअल में बढ़ा क्या? नहीं सर, एक्चुअल में आपका बैलेंस नहीं बढ़ा। मैंने माना मेरा बैलेंस बढ़ जाएगा, क्या एक्चुअल में बढ़ा क्या? नहीं सर। सही कौन? बैंक। नीचे आ जाओ बेटा, परफेक्ट, यस। आगे, interest on investment collected by the bank and credited in the passbook twelve lakh rupees. अब बैंक ने क्या किया, मेरे बिहाफ में इंटरेस्ट कलेक्ट कर लिया, तो बैंक ने मेरा बारह लाख से बैलेंस बढ़ा दिया। मुझे एसएमएस ही नहीं भेजा गधों ने। अब मैं क्या करूंगा? कौन सही? बैंक सही। तो मुझे ऊपर जाना पड़ेगा कि नीचे आना पड़ेगा? सर आपको बैंक को मैच करना है तो आपको ऊपर जाना पड़ेगा। कितने से ऊपर जाना पड़ेगा? बारह लाख से। अब यहां पे मैंने किसके हिसाब से सोचा? कैश बुक के हिसाब से। किसके हिसाब से सोचा? कैश बुक के हिसाब से। और अपने को स्टार्ट भी कहां से करना है? Balance as per cash book. कहां से स्टार्ट करना है? Balance as per cash book. ध्यान दो बेटा यहां पे। अब, अब आप मेरे को सॉल्व करके दिखाओगे, मैंने सब लिख दिया आपके लिए, फिर मैं बताऊंगा कि आईसीएआई क्या करता है और आपको क्या करना चाहिए। आप अभी सॉल्व करो। परफेक्ट, यस सर, मैं स्क्रीनशॉट रहा हूं, आप सॉल्व करो। डन राजा, कर लिए? Yes sir. Sir balance as per cash book six three four zero. अब नॉर्मली हम क्या करते थे वर्सेस आईसीएआई क्या करता है? सर स्टार्ट करेंगे हम overdraft as per cash book, और ओवरड्राफ्ट मतलब क्या होता है? नेगेटिव। तो नेगेटिव six three four zero, negative six three four zero. Perfect, yes. मैंने आपको समझाया था overdraft is a unfavourable, unfavourable means negative balance. चलो अब आप क्या करोगे? माइनस माइनस माइनस, तीन माइनस है और दो ऐड है। चलो ऐड करते हैं पहले। ऐड, ऐड क्या क्या हो रहा है? चेक इशूड, सॉरी हाँ, cheque issued but not yet presented. Add क्या क्या हो रहा है?
मॉड्यूल में देखना बंद करो बेटा, इधर ध्यान दो। Cheque issued but not presented, eleven lakh sixty eight thousand if I am not wrong. Let's check it, eleven lakh sixty eight thousand, perfect. और दूसरा हेड कौन सा है ये? Interest directly collected, interest directly collected कितना है वो? बारह लाख रुपए। कितना है वो? बारह लाख। Perfect, yes. अब लेस, सर लेस में क्या क्या है? Interest on overdraft, excuse me, so sorry, interest on overdraft एक सौ साठ, इंटरेस्ट ऑन ओवरड्राफ्ट एक सौ साठ। उसके अलावा बैंक चार्जेस चार सौ रुपए, बैंक चार्जेस चार सौ रुपए। उसके अलावा cheque deposited but not yet cleared, cheque deposited but not cleared, कितने का हिसाब किताब है? Twenty two lakh seventeen thousand, twenty two lakh seventeen thousand, perfect, yes. अब मेरे प्यारे बच्चों, राजाओं, ध्यान दो, मैंने सॉल्व किया। अब आईसीएआई पता है क्या करता है? आईसीएआई बहुत तिगड़म बिठाता है। तिगड़म क्या करता है? कोई ज्यादा मतलब नहीं है अपने को। आपको दिख रहा है सिक्स थ्री फोर जीरो नेगेटिव है, आईसीएआई बोलता है हम इसको पॉजिटिव लिखेंगे, हम इसको पॉजिटिव से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो अब जैसे आईसीएआई ने इसको सिक्स थ्री फोर जीरो को पॉजिटिव लिखा, कहना है इसे negative is now become positive. अब आईसीएआई ने नेगेटिव को पॉजिटिव कर दिया है, तो मेरे को भी क्या करना पड़ेगा? नेगेटिव को क्या करना पड़ेगा? पॉजिटिव, और पॉजिटिव को क्या करना पड़ेगा? नेगेटिव। अगर आईसीएआई ने अपना चेंज किया है तो मुझे भी अपना थॉट प्रोसेस चेंज करना पड़ेगा। ये नेगेटिव था तो अब ये क्या हो जाएगा? पॉजिटिव, और ये पॉजिटिव था तो ये क्या हो जाएगा अब? नेगेटिव। जस्ट आईसीएआई की इच्छा थी कि इसको पॉजिटिव लिखना है, इसलिए आपकी भसड़ बढ़ गई। Perfect, yes. अब now if you check your modules, आपको दिखेगा, सॉरी, ये दोनों फिगर आपके लेस हो रहे हैं और ये तीनों फिगर आपके ऐड हो रहे हैं। तो eleven lakh sixty eight thousand plus twelve lakh, twenty three lakh sixty eight thousand, twenty three lakh sixty eight thousand. और यहाँ का एक सौ साठ प्लस चालीस, ये नेगेटिव, एक सौ साठ प्लस चार सौ प्लस twenty two lakh seventeen thousand, ये हो गया twenty two lakh seventeen thousand five sixty. निकालते हैं final answer, six three four zero positive minus twenty three lakh sixty eight thousand add twenty two lakh seventeen thousand five sixty, ये आपका हो गया one lakh forty four thousand one hundred. Perfect, yes. ये आपका हो गया ओवरड्राफ्ट एज पर पासबुक। ये क्या हो गया, ओवरड्राफ्ट एज पर पासबुक। अब वेट ऑन, मैं आपके लिए कुछ ला रहा हूं। मैं बात बताओ कमेंट सेक्शन में, क्या यहां पे या यहां पे कुछ अजीब सा आपको लग रहा है क्या? थोड़ा कैलकुलेट करो और मेरे को बताओ यहां पे या यहां पे कुछ अजीब है क्या। गिविंग यू वन मिनट, ध्यान से देखो, पूरा सोल्यूशन देखो। आईसीएआई ने इसको पॉजिटिव किया है तो ये पूरा क्या हो जाएगा, नेगेटिव, ठीक है ना, उल्टा हो जाएगा। इसको नेगेटिव किया, नेगेटिव को पॉजिटिव किया, तो मैंने पॉजिटिव को क्या कर दिया, नेगेटिव, और नेगेटिव को क्या कर दिया, पॉजिटिव। तो मैंने भी अपना चेंज कर दिया इक्वेशन। बट मुझे बात बताओ, यहां पे कुछ तो भी है जो मिसिंग है, चेक करो and just give me the answer in one minute, या कमेंट सेक्शन में बताओ। चलो कमेंट सेक्शन में बताओ, लेट्स सी किसका सही आता है कि यहां पे टेक्निकली कुछ गड़बड़ है क्या लिखने में मुझसे। बिल्कुल आप बताओगे एक मिनट में। सर हमको जो लग रहा है यहां नेगेटिव ज्यादा है, तो this should be one lakh forty four thousand one hundred negative. Perfect, yes. आप याद रखना बेटा, अगर नेगेटिव हो गया तो this will be balance as per passbook. Sir ये कुछ तो भी आपने भलता कुछ तो भी कर दिया, नहीं समझा। अब समझो बेटा, वो ओवरड्राफ्ट को पॉजिटिव लिखता है, परफेक्ट, वो ओवरड्राफ्ट को पॉजिटिव लिखता है, तो नेगेटिव को कहना है इसे फेवरेबल लिखेगा। ओवरड्राफ्ट मतलब क्या होता है, अनफेवरेबल। ओवरड्राफ्ट मतलब क्या होता है, अनफेवरेबल, ठीक है। तो अनफेवरेबल को पॉजिटिव लिखता है, तो कहना है ऐसे वो फेवरेबल को नेगेटिव लिखेगा, बिल्कुल। तो this is a favourable balance, this is a favourable balance as per passbook. Perfect, yes sir. Is it picture perfect? बिल्कुल सर। वापस बोलता हूं, ओवरड्राफ्ट नेगेटिव रहता है बट वो उसको क्या लिखता है, पॉजिटिव। अगर उसने साइन चेंज कर दिया है, अगर उसने नेगेटिव को पॉजिटिव लिख दिया है, अगर उसने नेगेटिव को लिख देता हूं यहाँ पे, अगर उसने नेगेटिव को पॉजिटिव लिख दिया आईसीएआई ने, तो मुझे भी क्या करना पड़ेगा, नेगेटिव को पॉजिटिव और पॉजिटिव को नेगेटिव करना पड़ेगा। Perfect, yes. अब उसने अनफेवरेबल को पॉजिटिव लिखा है तो कहना है से नेगेटिव को फेवरेबल बोलेगा, यस सर। अब यही चीज है जो आपको CA foundation में कंफ्यूज करती है 11 के कंपैरिजन में। कंफ्यूजन दूर हो रहा है बेटा? बिल्कुल सर, बिकॉज अपन आईसीएआई के हिसाब से चलेंगे at the end of the day, because paper ICAI के हाथ में ही है। Are you clear with this? Yes sir. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यस, स्क्रीनशॉट लो इसका। और मोस्ट इंपॉर्टेंट इज, ये समझा गया सबको फेवरेबल क्यों लिखा मैंने? सर वो अनफेवरेबल को पॉजिटिव लिखता है तो negative will be favourable for ICAI. Perfect, yes sir. Screenshot लो बेटा। चलो चलते हैं to the next question. Perfect, yes sir. अब देयर वाज अ कंसर्न कि सर स्मार्ट वर्क का मतलब क्या होता है, स्मार्ट वर्क का मतलब क्या होता है, ये क्वेश्चन में आपको मैं समझाता हूं स्मार्ट वर्क का मतलब क्या होता है। ठीक है, चलो ध्यान दें यहाँ पे। अब वापस bank overdraft as per cash book. Sir bank overdraft is a negative but ICAI will write it as positive. Perfect, yes, ICAI will write it as positive. तो लिखते हैं overdraft, overdraft as per cash book कितना है, twenty two lakh forty five nine hundred, twenty two forty five nine hundred. Perfect, yes. क्योंकि आईसीएआई नेगेटिव को पॉजिटिव लिखता है तो मेरे को हर चीज का साइन चेंज करना पड़ेगा। बट भूल जाओ आईसीएआई क्या करता दो मिनट के लिए। पहले मैं इसको कैश बुक के साथ सॉल्व करूंगा, फिर मैं साइन उल्टा पुल्टी करूंगा, वो बात की बात है। पहले ध्यान दो प्लस या minus as per cash book, शांति से। परफेक्ट, यस। कैलकुलेटर रखने दो बाजू में। चलो अब इंटरेस्ट डेबिटेड, राजा देखो बाय बैंक, बैंक का डेबिट मेरा क्रेडिट, बैंक का डेबिट मेरा क्रेडिट, मतलब बैंक ने मेरे से पैसे ले लिए, कितना पैसा ले लिया है, two lakh seventy eight thousand seven hundred. Perfect, yes. मतलब बैंक ने क्या कर लिया है, two seventy eight seven hundred minus कर दिया है। क्या मुझे उन्होंने एसएमएस भेजा क्या? नहीं। उन्होंने एसएमएस भेजा क्या? नहीं। तो अब मुझे बात बताओ, मैच करने के लिए मेरे को भी नीचे जाना पड़ेगा? बिल्कुल सर। तो this is negative. Perfect, yes. Bank debited, sir bank का डेबिट मतलब बैलेंस कम होता है और बैंक का क्रेडिट मतलब बैलेंस बढ़ता है। अगर लिखना है तो लिख लो बेटा। कैश बुक का, कैश बुक का बैलेंस सर ओवरड्राफ्ट मतलब नेगेटिव, अनफेवरेबल मतलब नेगेटिव, एंड कुछ नहीं गिवन है तो will assume to be positive. अगर उसने बोला कैश बुक में डेबिट हुआ है मतलब कैश बुक को बढ़ाना है, अगर उसने बोला कैश बुक में क्रेडिट हुआ है तो कैश बुक को कम करना है। बट ये अगर मैं पासबुक लिख दूं तो पासबुक उल्टा है, पासबुक में डेबिट मतलब होता है कम और क्रेडिट मतलब होता है ज्यादा, वो उल्टा चलता है अपने से। परफेक्ट, दो लोग हैं, अगर मेरे लिए कोई खर्चा है तो आगे वाले के लिए वो कमाई है, अगर आगे वाले के लिए कुछ खर्चा है तो मेरे लिए क्या है, कमाई। तो डेबिट मतलब बैंक ने हमको कम किया है, डेबिट मतलब बैंक ने हमको क्या किया है, कम। बैंक ने हमको कम कर दिया है 278 700। क्या मुझे एसएमएस भेजा उन्होंने? नहीं। तो मेरे को बात बताओ, मुझे भी अपने आप को क्या करना पड़ेगा, कम, क्योंकि सही कौन है हमेशा, वाइफ, और वाइफ कौन है, bank. Cheque issued, cheque issued but not yet presented, कब तक, थर्टी फर्स्ट दिसंबर। और मैं बीआरएस भी कब बना रहा हूं, थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2019। मैं बात बताओ सर, अब तो हमको याद हो गया है, cheque issued but not yet presented add होता है। आप मेरे बात बताओ, क्या बार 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 आप ऐसा कोई क्वेश्चन करोगे जिसमें लिखा हुआ है cheque issued but not presented, cheque issued? अरे एक बार समझ गया ना कि cheque issued but not present add होता है, बात खत्म। जितना अनप्रेजेंटेड है उतना ऐड, बस बात खत्म। Transport subsidy receive from state government directly by the bank but no advice to the company. अब हुआ क्या, स्टेट गवर्नमेंट ने मुझे सब्सिडी दिया तो उन्होंने मेरे बैंक अकाउंट में पैसा डाल दिया, बट नालायक बैंक वालों ने मेरे को बताया नहीं कि आपके बैंक में पैसा आया है, कुछ एसएमएस ही नहीं आया। कौन से हमेशा बैंक, तो आपको भी कहां जाना पड़ेगा, ऊपर ऐड। Perfect, yes. ड्राफ्ट मतलब क्या होता है, cheque. Cheque deposited but not yet credited, but not yet cleared. देख रहे हो, how can you just churn, चार चीजें आपका क्वेश्चन सॉल्व कर देती है। सर चेक डिपॉजिट किया बट क्लियर नहीं किया, cheque deposited but not yet cleared, क्या होता है हमेशा माइनस, क्या होता है हमेशा minus. Perfect till now, yes. Bills for collection credited by the bank but no advice. Sir bank में डेबिट मतलब कम होता है, बैंक में क्रेडिट मतलब ज्यादा होता है। परफेक्ट। बैंक ने अगर मेरे को डेबिट कर दिया तो मतलब मेरा बैलेंस कम कर दिया, और क्रेडिट कर दिया मतलब मेरा बैलेंस बढ़ा दिया। परफेक्ट। तो बैंक ने मुझे क्रेडिट किया है, कितना क्रेडिट किया है, eight lakh thirty six thousand. Bank ने एट थर्टी सिक्स क्रेडिट किया है, मेरे को इन्होंने एसएमएस ही नहीं भेजा बेटा, मेरे तो लग गए। अब कौन से हमेशा बैंक, तो मुझे भी कहा जाना पड़ेगा ऊपर। ऊपर मतलब ऊपर नहीं, पॉजिटिव।
कैसी कैसी बात कर रहे हो, अभी syllabus बाकी है आपका बहुत सारा। <laughs> मजाक कर रहा हूं, कल स्केड्यूल मिल गया, it will be ended by November. Perfect, yes. Amount wrongly debited, debited मतलब कम, बैंक ने अगर मेरे को डेबिट कर दिया है तो मतलब बैंक ने मेरे को कम कर दिया है। अब बैंक ने गलती से डेबिट किया, मैं सही बैंक गलत, मैं सही वाइफ गलत, बट फिर भी सही कौन? वाइफ, मतलब फिर भी सही कौन? बैंक। तो बैंक ने मेरे को कम कर दिया है तो मेरे पास भी कोई ऑप्शन नहीं है, मुझे भी अपने आप को कम करना पड़ेगा। तो this is negative. अब सर आईसीआई क्या करता है, नेगेटिव को लिखता है पॉजिटिव, तो मेरे को भी क्या करना पड़ेगा, आईसीआई को फॉलो करना पड़ेगा। नेगेटिव को मैं क्या लिखूंगा, पॉजिटिव, और पॉजिटिव को मैं क्या लिखूंगा, नेगेटिव। परफेक्ट, यस। तो अब ध्यान दो, मैं इधर के इधर सब साइन चेंज कर रहा हूं ताकि मेरे को बाद में फॉर्मेट में दिक्कत ना हो। छोड़ो यार, आपको बाद में दिक्कत ना जाए, सर नहीं कर दो। देखो आईसीआई नेगेटिव को क्या कर रहा है, पॉजिटिव, तो मैं आके लिख दूंगा पॉजिटिव। सर आईसीआई पॉजिटिव को क्या करेगा फिर, नेगेटिव। सर आईसीआई पॉजिटिव को क्या करेगा, नेगेटिव। सर आईसीआई नेगेटिव को क्या करेगा, पॉजिटिव। सर आईसीआई पॉजिटिव को क्या करेगा, नेगेटिव। सर आईसीएआई नेगेटिव को क्या करेगा, पॉजिटिव। नेगेटिव को क्या करेगा, पॉजिटिव। परफेक्ट। अब मेरा फॉर्मेट के हिसाब से चीजें रेडी है। कितने पॉजिटिव है, एक दो तीन। कितने नेगेटिव है, तीन, तीन तीन छह। परफेक्ट, यस, बढ़ गया। एक बार चेक कर ले। नहीं सर सही है, मैं एक बार अपने हिसाब चेक कर लेता हूँ। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, परफेक्ट। चलो तीन नेगेटिव तीन पॉजिटिव, स्टार्ट करते हैं। पहले ऐड करेंगे, ऐड। चलो पहला एडिशन का का है सर, ऐड होगा interest debited in bank, interest debited in bank. पहले आपको रफ में पूरा क्वेश्चन बनाना है, फिर पूरा सोल्यूशन पे आना है। 278 700, 278 700, परफेक्ट, यस। फिर ऐड है ये वाला चेक, और सॉरी अब यहां क्या लिखा हुआ है, draft deposited but not yet credited. आपको सेम लाइन वहां लिखनी है, बट मैंने उसका मतलब आपको समझा दिया है। Draft deposited but not cleared. कितना है? 13,50,000। कितना है? 13,50,000। परफेक्ट। चलते आगे, और कौन सा ये पॉजिटिव है आपका? अमाउंट रॉन्गली डेबिटेड। कितना है अमाउंट रॉन्गली डेबिटेड? 7,40,000। ऐड करके अपन फिगर बाहर कर देंगे। अब लेस की बात करते हैं। सर लेस में क्या है? 3, cheque issued but not presented, 6,60,000। Sir वैसे तो cheque issued but not present add होता है, बट बेटा आईसीएआई उल्टा चल रहा है क्योंकि वो ऐड को क्या करता है? Less. Cheque issued but not presented कितने का है वो? Cheque issued but not presented negative 6,60,000। चलो नेक्स्ट, फिर आपका क्या है? ट्रांसपोर्ट सब्सिडी डायरेक्टली रिसीव्ड। पहले आपको किसके हिसाब से सोचना है? कैश बुक के हिसाब से। फिर आईसीएआई करता है, आपको चीजें अकॉर्डिंगली चेंज करनी है। नॉर्मली ये ऐड होता है amount directly deposited, but ICAI उल्टा करता है, तो मुझे भी क्या करना पड़ेगा? उल्टा। ये वैसे तो ऐड होना चाहिए, बट आईसीएआई ऐड को क्या करता है? लेस। 14,25,000, क्योंकि ओवरड्राफ्ट नेगेटिव होना चाहिए, ओवरड्राफ्ट को क्या लिखता है? पॉजिटिव। वहीं पे तो भसड़ शुरू हो जाती है। 14,25,000। चलो कोई बात नहीं, बट सर ये सही है क्या? बेटा हर तरीका सही है, कैसे भी आंसर आना चाहिए। आईसीएआई का भी तरीका सही है and you can do that. But क्या आप मेरे मेथड से भी कर सकते थे? बिल्कुल, बट बीआरएस में आईसीएआई का मेथड मुझे आपको फॉलो कराना जरूरी है। जहाँ आईसीएआई का मेथड फॉलो कराना है I will do that. Perfect, yes. और last but not the least, bill sent for collection credited, bills credited कितना है? 8,36,000 नेगेटिव। चलो निकालते हैं आंसर, कैलकुलेटर आ गया अपना। 278,700 plus thirteen lakh fifty thousand plus seven lakh forty thousand, ये हो गया आपका twenty three lakh sixty eight thousand seven hundred. Perfect, yes. फिर six lakh sixty thousand plus चौदह लाख पच्चीस हजार and plus eight lakh thirty six thousand, ये है negative twenty nine lakh twenty one thousand. चल ऊपर कितना है, twenty two lakh forty five nine hundred plus two three six eight seven double zero minus twenty nine twenty one triple zero, sixteen lakh ninety three thousand six hundred. Sir ये फेवरेबल है कि अनफेवरेबल? बेटा ओवरड्राफ्ट अनफेवरेबल रहता है और अनफेवरेबल को आईसीएआई क्या लिखता है, पॉजिटिव। क्या ये भी पॉजिटिव है? यस, तो ये भी क्या है, अनफेवरेबल। अनफेवरेबल मतलब ओवरड्राफ्ट एज पर पासबुक। समझ रहे हैं राजा? पिछले क्वेश्चन में इसमें क्या फर्क है? पिछले क्वेश्चन में ये हो गया था नेगेटिव फिगर। अब जब आईसीएआई फेवरेबल को पॉजिटिव लिखता है तो नेगेटिव, सॉरी अनफेवरेबल को पॉजिटिव लिखता है तो नेगेटिव को क्या लिखेगा, favourable. In the given case उसने वापस अनफेवरेबल को पॉजिटिव लिखा है तो अगेन यहां पे क्या है, positive. Positive means unfavourable, unfavourable means overdraft. Perfect, yes sir. Take a screenshot of this guys. Yes, चलो हो गया राजा, स्क्रीनशॉट लेके, यस सर। चलो चलते हैं नेक्स्ट। ये याद रखना स्लाइड, नेक्स्ट क्वेश्चन में काम आएंगी। इसका भी स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लो। कैश बुक में डेबिट मतलब बढ़ाया है, क्रेडिट मतलब कम किया है। परफेक्ट। बैंक पासबुक में डेबिट मतलब कम किया, क्रेडिट मतलब बढ़ाया है। ये उल्टा चलता है बेटा, पेन का कलर ये उल्टा चलता है, ठीक है। यहां पे डेबिट, वहां पे क्रेडिट, वहां पे क्रेडिट, यहां पे डेबिट। चलो, when Nikki and company received a bank statement showing a favorable balance, bank statement मतलब पासबुक, बैंक स्टेटमेंट मतलब पासबुक, और उसमें फेवरेबल बैलेंस मतलब positive ten lakh thirty nine thousand two hundred. I can start here with balance as per passbook, balance as per passbook ten lakh thirty nine thousand two hundred. Favourable है? यस सर, ये फेवरेबल है।
चलो आगे बढ़ते हैं। अब सर हम भूल जाएंगे ये पासबुक के हिसाब से है कि कैश बुक के हिसाब से। अभी सिर्फ मुझे देखना है कैश बुक के हिसाब से क्या हिसाब किताब है, बात खत्म। मेरे को पासबुक के हिसाब से देखना ही नहीं है। Perfect, yes. A deposit of three lakh nine thousand two hundred paid on twenty nine June, मतलब आपने चेक डिपॉजिट किया है ट्वेंटी नाइन जून को। बीआरएस कब बना रहे हो? तीस जून। चेक कब डिपॉजिट किया? ट्वेंटी नाइन जून। बीआरएस कब बना रहे हो? तीस जून। Had not been credited by bank until first July. देखो अब यहां आपको कंफ्यूज करने के लिए उसने आपको दे दिया अंटिल फर्स्ट जुलाई। मैं कहां खड़ा हूं? तीस जून। मैं कहां खड़ा हूं? तीस जून। क्या तीस जून को यह अमाउंट क्रेडिट हो गया क्या जिस दिन मैं बीआरएस बना रहा था? नहीं सर। तो ये किसमें आ जाएगा? Cheque deposited but not cleared, क्योंकि मेरे को देखना है जिस दिन मैं बीआरएस बना रहा हूं, that is तीस जून को मैं बीआरएस बना रहा हूं, क्या ये तीस जून को क्रेडिट हुआ है क्या? नहीं सर। क्या ये तीस जून को क्लियर हुआ है क्या? नहीं सर। ये क्लियर कब हुआ है? फर्स्ट जुलाई, अगले दिन तीस तारीख को हुआ है क्या? नहीं। तो बात खत्म। Cheque deposited but not yet cleared. Normally क्या होता है ये? Minus as per cash book. Perfect, yes sir. अब on thirtieth March company entered into hire purchase agreement. तीस मार्च को कंपनी ने एक एग्रीमेंट एंटर किया है। हायर परचेज मतलब रेंट एग्रीमेंट, मोटा मोटी हायर परचेज मतलब rent agreement. To pay by bank order. Bank order मतलब कंपनी ने बैंक को बोल दिया कि भाई साहब तू पे कर देना। कंपनी ने बैंक को बोल दिया भाई साहब तू पे कर देना, अपने जेब से थोड़ी करेगा, बट ऑब्वियस मेरे अकाउंट से पैसा निकाल के उस बंदे को दे देना जिससे मैंने रेंट एग्रीमेंट किया है। मेरे अकाउंट से पैसा निकाल के उस बंदे को दे देना जिससे मैंने एग्रीमेंट किया है। और इधर क्या लिखा हुआ है? By bank order a sum of three lakh on tenth of each month commencing from April 2019। अब क्या बोल रहे हैं? क्वेश्चन बोल रहा है कि इन्होंने एक हायर परचेज एग्रीमेंट में गए हैं, मतलब एक रेंट एग्रीमेंट में गए हैं। एज पर रेंट एग्रीमेंट, ये कब गए रेंट एग्रीमेंट को? थर्टीएथ मार्च 2019। और कितने का एग्रीमेंट है? तीन लाख। ये पे कब करना है? Tenth of every month. पे कब करना है? Tenth of every month. तो पहला पेमेंट कब जाएगा? टेंथ अप्रैल। दूसरा पेमेंट कब जाएगा? टेंथ मई।
और तीसरा पेमेंट कब जाएगा? टेंथ जून। मेरे को बात बताओ, मैं बी आर एस कौन से तारीख को बना रहा हूं? थर्टी जून। कहना है से थर्टी जून तक ये तीन ही पेमेंट गए हैं? बिल्कुल सर, थर्टी जून तक ये तीन ही पेमेंट गए। चौथा पेमेंट दस जुलाई को गया है, जो कि मेरे बीआरएस की डेट से आ गए। तो मेरे को बीआरएस तक देखना है कितने पेमेंट गए, तीन। मतलब कितना पेमेंट गया है? तीन lakh into three, that is nine lakh rupees. कितना पेमेंट गया है? Nine lakh. Perfect, yes. No entries, मतलब वो जो नौ लाख रुपए गए, no entries has been made in cash book. मतलब मेरे बैंक से नौ लाख रुपए कम हो गया, बट मैंने नौ लाख की एंट्री मारी नहीं। सही कौन हमेशा? बैंक। तो आपको भी क्या आना पड़ेगा? नीचे। परफेक्ट, यस। चलिए सर आगे बढ़ते हैं। A customer of the firm who received a cash discount of 4% of rupees 4 lakh paid the firm. एक कस्टमर है जिससे मुझे पैसा लेना था, मैं फर्म हूं, एक कस्टमर है जिससे मुझे पैसा लेना था। उसने वो क्या बोला, मैं आपको तुरंत पेमेंट दे दूंगा अगर आप मुझे चार टके का कैश डिस्काउंट दोगे। मैं बोला डन, ले ले चार टका। चार लाख का फोर परसेंट होता है सोलह हजार। तो उसने मुझे पेमेंट वाया चेक कितना किया है, थ्री लाख एट्टी फोर थाउजेंड। उसने मुझे पेमेंट कितना किया है, three lakh eighty four thousand by cheque on twelfth June. क्या बीआरएस डेट से पहले है क्या? यस। कैशियर गलती से, एरोनेसली मतलब गलती से, entered the gross amount. What is the gross amount? 4 lakh in bank column of cash book. मतलब बैंक से कितना कटा है? Three lakh eighty four thousand. But मेरे कैशियर को मैंने बताया ही नहीं कि ऐसा कुछ डिस्काउंट है। My bad. बैंक में कितना पैसा आया है? Three lakh eighty four thousand, क्योंकि यहां है कस्टमर और अपने को पैसा मिला है। हाँ परफेक्ट, यस। मेरे को कितना पैसा मिला है? Three lakh eighty four thousand. But मेरे कैशियर को पता ही नहीं था कि मैंने आगे वाले बंदे को डिस्काउंट दिया है। मेरे कैशियर को लगा कि भाई साहब चार लाख ही मिला। कौन सा ही हमेशा? बैंक। तो आपको क्या आना पड़ेगा? नीचे। कितना नीचे आना पड़ेगा? इन दोनों का डिफरेंस सोलह हजार रुपए। कितना आएगा? Negative sixteen thousand. Negative sixteen thousand. Perfect. Negative negative negative, तीन नेगेटिव अभी तक हुए हैं, कोई दिक्कत नहीं सर। मैं किसके पॉइंट ऑफ व्यू सोच रहा हूं? कैश बुक के हिसाब से ही। Bank charges of rupees three thousand not entered in cash book. मेरे बैंक से पैसा कट गया, मैंने अभी तक उसकी अकाउंटिंग नहीं की। सही कौन हमेशा? बैंक। तो मेरे को भी क्या आना पड़ेगा? नीचे, माइनस।
चलो, ऑन ट्वेंटी जून, मेरा बीआरएस कब का है? 30 जून, मतलब बीआरएस की डेट से पहले। A customer of a company directly deposit the amount in bank of 4 lakh, but no entry has been made in cash book. एक कस्टमर है, उसने बैंक में डायरेक्टली पैसा 4 लाख डिपॉजिट कर दिया, गधे ने मेरे को बताया ही नहीं और बैंक ने मेरे को एसएमएस भी नहीं बताया। तो अब मेरे को बात बताओ, सही कौन हमेशा? बैंक। तो आप क्या करोगे? 4 lakh plus. Perfect, yes. Eleven lakh, sorry, 11,200 paid into bank has been entered twice in cash book. Everyone concentrate, everyone concentrate. Paid मतलब होता है डिपॉजिट, पेड मतलब होता है डिपॉजिट। मैंने अभी पिछले सेशन में बताया था, eleven thousand, 11,200 paid into bank का एंट्री होता है bank account debit to cash account, bank account debit to cash account 11,200। Perfect, yes. But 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 हुआ क्या है, क्या हुआ है? हैज बीन, ये कहा गया, has been entered twice, has been entered twice in cash book, has been entered twice in cash book. मतलब कितने बार डेबिट हो चुका है सर? डेबिट हो चुका है दो बार, 11,200 और 11,200, मतलब कितना डेबिट हो चुका है? ट्वाइस बोले तो 22,400। अब मैं बात बताओ, क्या ये गलत है? बिल्कुल सर। क्या ये सही हुआ है? बिल्कुल नहीं। क्या हो सकता है दो बार डेबिट हो चुका है, जबकि होना कितने बार था? एक ही। अगर दो बार डेबिट हो चुका है तो एक बार क्रेडिट कर दो, तो क्रेडिट 11,200। अब ध्यान दो, क्रेडिट 11,200। क्या मैंने आपको एक स्लाइड दिखाया था सर? वो स्लाइड कौन सी थी एक बार रिपीट कर दो। कैश बुक में डेबिट मतलब बढ़ाना होता है और क्रेडिट मतलब कम होता है। पासबुक में डेबिट मतलब कम करना होता है और क्रेडिट मतलब बढ़ाना होता है। एरर कहां पे है? कैश बुक में। मैंने दो बार डेबिट डेबिट कर दिया, बट करना कितने बार था? एक ही बार डेबिट। तो रेक्टिफाई करने के लिए एक बार क्रेडिट कर दो, दो डेबिट हुए हैं, एक क्रेडिट कर दो, ये मिला के एक ही डेबिट बचेगा। परफेक्ट, यस सर। तो अब क्रेडिट मतलब बैलेंस कम करना होता है, तो ये भी क्या हो जाएगा?
नेगेटिव ग्यारह हजार दो सौ। ये भी कितना हो जाएगा? नेगेटिव ग्यारह हजार दो सौ। A debit of 11 lakh appeared in the bank statement for unpaid checks, for unpaid checks which had been returned marked out of date. The check has been redated by the customer and paid into bank again on 5th July. क्या मैं बोल सकता हूं बीआरएस की डेट से आगे है फिफ्थ जुलाई? यस। तो ये जो सेकंड वाली लाइन है has been redated and repaid, ये लाइन मेरे लिए कोई काम की नहीं है। आप इस चाहे तो इस लाइन को कट भी कर सकते हो, क्योंकि ये लाइन मेरे काम की इसलिए नहीं है क्योंकि फिफ्थ जुलाई है। फिफ्थ जुलाई क्या बीआरएस की डेट से आगे है? यस सर। तो अब पढ़ते हैं, A debit of 11 lakh appeared in the bank statement of unpaid checks which has been returned out out of date. Perfect. अब ध्यान दो, कहां पे डेबिट है सर? बैंक में डेबिट है। क्या मेरे को बैंक ने कम कर दिया है? बिल्कुल सर। क्या आपने बैंक को, देखो ध्यान दो, वापस समझो, और debit of 11 lakh appeared in the bank statement. Sir bank statement मतलब passbook, yes sir, bank statement मतलब पासबुक। अब पासबुक में डेबिट दिख रहा है सर, पासबुक में डेबिट मतलब कम होता है, मतलब आपने 11 लाख रुपए कम किया है। कहां पे कम किया है? पासबुक में। परफेक्ट, यस। बट क्या आपने ये सेम चीज कैश बुक में किया है क्या? नहीं सर, मैंने 11 लाख रुपए डेबिट किया है पासबुक में, क्या कैश बुक में किया है क्या? नहीं सर। तो मुझे भी क्या करना पड़ेगा? कम। मुझे भी क्या करना पड़ेगा? कम। कम मतलब होता है माइनस, कम मतलब होता है माइनस। बैंक ने 11 लाख कम कर दिया है, मुझे भी क्या करना पड़ेगा? 11 लाख कम। परफेक्ट, क्योंकि बैंक ने डेबिट किया है मतलब बैंक ने मुझे 11 लाख से कम किया है। क्या मैंने उसकी अकाउंटिंग किया है क्या? नहीं, तो मुझे भी अपने आप को 11 लाख से कम करना पड़ेगा। परफेक्ट। अब ध्यान दो, मैं कहां पे खड़ा हूं सर? ये सारे के सारे notation as per cash book है, बट आपको स्टार्ट कहां से करना है? पासबुक से। स्टार्ट कहां से करना है? पासबुक से। तो सर अगर कैश बुक का ओवरड्राफ्ट रहता है तब भी हम उल्टा करते हैं, क्योंकि आईसीआई वहां फिगर चेंज करता है। बट सर ये तो एक्चुअल में उल्टा है ना, आपके लिए डेबिट उनके लिए क्रेडिट रहता है, मतलब आप कस्टमर हो, कस्टमर के लिए डेबिट, बैंक के लिए क्रेडिट, और बैंक के लिए डेबिट, कस्टमर के लिए क्रेडिट। परफेक्ट। यहां तो टेक्निकली उल्टा चलता ही है ना नॉर्मल लाइफ में भी, यहां आईसीआई और आप दोनों ने उल्टा करना चाहिए, और जो कि हो रहा है। परफेक्ट। तो अब जितने भी नेगेटिव है विल बिकम पॉजिटिव, क्योंकि मेरे लिए नेगेटिव, बैंक के लिए पॉजिटिव, बैंक के लिए पॉजिटिव, मेरे लिए नेगेटिव। और मैं कहां से स्टार्ट कर रहा हूं? पासबुक से। तो अगर आपको ध्यान होगा।
आ गया, देखो balance as per cash book से स्टार्ट करोगे तो यही है, लेकिन अगर बैलेंस एज पर पासबुक से स्टार्ट कर रहे हो, मैंने आपको लिखवाया किसके पॉइंट ऑफ व्यू से है, कैश बुक के पॉइंट ऑफ व्यू से। मैंने लिखवाया किसके पॉइंट ऑफ व्यू से है, कैश बुक के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आपको क्या मैं बोल सकता हूँ, उल्टा करना पड़ेगा, positive will become negative and negative will become positive. समझा सबको राजा? पक्का? मैं हमेशा किसको लेके चलता हूँ, कैश बुक को, और कैश बुक के हिसाब से सोचता हूं। फिर बाद में अगर ओवरड्राफ्ट है तो मैं खुद ही चेंज कर देता हूं, और अगर पासबुक है तो भी मैं चेंज कर देता हूं। क्लियर है राजा? बिल्कुल सर। चलो ये रहा आपका। तो सर रेक्टिफाइड लिख देते ना वहां पे, बिल्कुल रेक्टिफाइड लिख देते हैं। Sir negative will become positive, तो एक दो तीन चार, फिफ्थ पॉइंट छोड़ के बाकी सब क्या है, नेगेटिव। तो मैं फिफ्थ को कर देता हूं, पॉजिटिव था, positive will now become negative, और उसके अलावा ये सब नेगेटिव थे तो नेगेटिव को क्या कर दूंगा, positive positive positive, sixteen thousand positive, negative को मैं क्या कर रहा हूं, पॉजिटिव। चलो तो पॉजिटिव पूरे हैं और एक नेगेटिव है। लेट्स स्टार्ट। पहला positive, cheque deposited but not yet cleared, add cheque deposited but not cleared. कितना है cheque deposited but not yet cleared? Sir तीन लाख नौ हजार दो सौ। कितना है? तीन लाख नौ हजार दो सौ। Perfect, yes sir. उसके बाद वापस हायर परचेज का पॉजिटिव है, हायर परचेज अमाउंट पेड कितना है? तीन लाख इंटू तीन, नौ लाख। इसका मैंने कैलकुलेट कर दिया था आपको, यस सर। उसके बाद है कस्टमर ने एरोनस रिकॉर्डिंग सोलह हजार रुपए। उसके बाद बैंक चार्जेस तीन हजार। सर आपके लिए नेगेटिव था, बैंक के लिए क्या है, पॉजिटिव। आपके लिए पॉजिटिव है तो बैंक के लिए क्या है, नेगेटिव, क्योंकि हम कहां पे अभी बैलेंस एज पर पासबुक। ग्यारह दो सौ।
चलो नेक्स्ट चलते हैं। अ डेबिट ऑफ 11 लाख, ठीक है, लेस एक ही है, चेक डिपॉजिटेड, चेक डिपॉजिट है क्या है, हाँ, कहा गया डायरेक्ट डिपॉजिट है वो। सर वैसे तो अमाउंट डायरेक्टली डिपॉजिटेड ऐड होता है, बट बेटा अपन पासबुक से स्टार्ट कर ले, इसलिए क्या हो जाएगा उल्टा, लेस। आपको सोचना किसके हिसाब से है, कैश बुक के हिसाब से। उसके बाद हम उल्टा पुल्टी कर देंगे, ओवरड्राफ्ट है तो उल्टा, पासबुक है तो उल्टा, ठीक है। यस सर, कितना है, 4 लाख, 4 लाख। इसको तो एक ही फिगर है, डायरेक्टली बाहर लिख देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। 4 लाख नेगेटिव। चलो कैलकुलेट करते हैं, कैलकुलेटर कहाँ गया मेरा, वो सामने पड़ा है। 309200 प्लस 9 लाख प्लस 16,000 प्लस 3,000 प्लस ग्यारह दो सौ प्लस 11 लाख, ये हो गया 23,39,400। Balance as per cash book कितना हो जाएगा, 23,39,400 plus 1039,200 minus 4 lakh, 29,78,600 is the balance as per cash book. Sir favourable unfavourable, favourable को पॉजिटिव लिखा है, ये भी पॉजिटिव है तो ये भी क्या हो जाएगा, फेवरेबल। सर अगर ये नेगेटिव आ जाता था तो, तो हम लिख देते overdraft. Perfect, yes. Are you clear with the question? बिल्कुल सर, समझा हमको, अच्छे समझा। परफेक्ट, यस। मेरा सोचने का प्रोसीजर समझ रहा है हमेशा, मैं कैश बुक के पॉइंट ऑफ व्यू सोचता हूं। अगर overdraft as per cash book है तो उल्टा कर देता हूं, अगर पासबुक है तो उल्टा कर देता हूं। परफेक्ट, यस। चलो आगे बढ़ते हैं to the next question. Screenshot ले लो बेटा, तब तक हमें नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। डन राजा, स्क्रीनशॉट ले लिए? यस सर। चलो स्टार्ट करते हैं with the next question. Next question बहुत इजी सा है, बट फिर भी कराना तो है। यस, चलो। बैंक कॉलम, एवरीवन कॉन्सेंट्रेट, क्या चल रहा है? Bank column of cash book showed a overdraft. Sir cash book में ओवरड्राफ्ट है, कैश बुक में ओवरड्राफ्ट है सर, मतलब होता है नेगेटिव, मतलब होता है नेगेटिव। अब आईसीएआई क्या करता है, बात की बात है, हमारा पॉइंट ऑफ व्यू क्या सोचना रहेगा कैश बुक के हिसाब से। Sir cheque issued but not yet presented for payment. Sir अब तो रट्टा हो गया है, चेक इशू किया बट नॉट येट प्रेजेंटेड, क्या होगा? एड। क्या होगा? Add. Sir cheque deposit but not yet collected, collected मतलब but not yet credited. Sir ये भी रट्टा हो चुका है, क्या होगा ये? Minus. Cheque issued but not yet present, add. Cheque deposited but not yet credited, minus. Interest on term loan debited by bank. Sir bank का डेबिट मतलब बैंक ने मुझे कम कर दिया, क्या मैंने उसकी अकाउंटिंग किया क्या नहीं? तो मुझे भी क्या करना पड़ेगा, अपने आप को कम, माइनस। आगे बैंक चार्जेस ढाई हजार was debited by the bank during the month of March but not accounted into the books. Bank का डेबिट, बैंक ने मुझे डेबिट कर दिया मतलब वापस कम कर दिया, क्या मैंने उसकी अकाउंटिंग किया है क्या? नहीं, तो मुझे भी अकाउंटिंग करनी पड़ेगी। लास्ट वाला ध्यान दो बेटा, लास्ट वाला ध्यान दो, इंपॉर्टेंट है। Sir an amount of thirty lakh sixty eight thousand representing collection of Rimesh cheque was wrongly credited to Mukesh account by the bank. किसने एरर किया? बैंक ने। सर ऐसे एरर तो होते रहे, बैंक ने हमको तीस लाख सिक्सटी एट थाउजेंड से क्रेडिट कर दिया। भगवान कहां पे तू ऐसे क्रेडिट करवा? तो बैंक ने हमको thirty lakh sixty eight thousand से क्रेडिट कर दिया, क्या मैंने अपने आप को बढ़ाया क्या बैलेंस? नहीं, तो मुझे भी क्या करना पड़ेगा, बैलेंस बढ़ाना पड़ेगा। हमेशा कौन सही? बैंक। बैंक ने बढ़ाया दिया तो मुझे क्या करना पड़ेगा, बढ़ाना पड़ेगा। परफेक्ट, यस। अब सर होता क्या है, आईसीएआई ओवरड्राफ्ट को लिखता है, भले वो होता है नेगेटिव, बट आईसीएआई ओवरड्राफ्ट को क्या लिखता है, पॉजिटिव। तो मेरे को हर एक का साइन चेंज करना पड़ेगा। पॉजिटिव, अरे ये नेगेटिव है, पता नहीं कैसे पॉजिटिव हो गया, चेक डिपॉजिट, हाँ, positive will become negative and negative will become positive. तो पहला वाला आपका पॉजिटिव था तो क्या बन जाएगा, नेगेटिव। दूसरा वाला आपका पॉजिटिव नेगेटिव है और तीसरा वाला भी नेगेटिव है, चौथा वाला भी नेगेटिव है, तीनों क्या बन जाएंगे, पॉजिटिव पॉजिटिव पॉजिटिव। पॉजिटिव मतलब ऐड, और पांचवा आपका पॉजिटिव है तो क्या बन जाएगा, नेगेटिव। परफेक्ट, यस सर। अब कुछ नहीं करना, 5000, अब मैं बेटा लिखूंगा नहीं, मैं डायरेक्टली करके दे रहा हूं आपको, अब मैं थक गया हूं, मजाक कर रहा हूं, सेम चीज है, दो नेगेटिव है, तीन पॉजिटिव है, तो ओवरड्राफ्ट एज पर।
कैश बुक कितना है सर? ओवरड्राफ्ट कैश बुक पांच हजार। अब ऐड वाले पहले लिख देते हैं। ऐड मैं फिगर्स लिख रहा हूं बेटा डायरेक्टली, प्लीज don't mind. बीस लाख, दस लाख और ढाई हजार। बीस लाख, दस लाख और ढाई हजार। Perfect, yes. अब लेस वाले लिख देता हूं उसके बाद। सर लेस वाले कितने हैं? सर लेस वाले दो है, एक और दो, बारह लाख और thirty lakh sixty eight thousand. बारह lakh, thirty lakh sixty eight thousand. Yes, चलो करते हैं। ये हो जाएगा आपका thirty lakh two thousand five hundred. तीस लाख प्लस ढाई हजार, thirty lakh two thousand five hundred. ये आपका कितना हो जाएगा? बारह, एक दो तीन चार पाँच, बारह lakh plus thirty lakh sixty eight thousand, ये हो जाएगा forty two lakh sixty eight thousand negative. चले आगे, बिल्कुल सर। तो अब मैं बात बताओ, एवरीवन कॉन्सेंट्रेट। पांच हजार plus thirty lakh two thousand five hundred plus forty two lakh, नहीं सर प्लस नहीं है, minus forty two lakh sixty eight thousand, तो ये हो गया negative twelve lakh sixty thousand five hundred. Everyone come back, come back, come back, ध्यान दो सर, नेगेटिव है। अब ये क्या है? But obvious balance as per passbook. Sir अब हम ओवरड्राफ्ट लिखेंगे या नहीं, डिपेंड करता है क्वेश्चन पे। सर उसने अनफेवरेबल को, आईसीएआई ने अनफेवरेबल को पॉजिटिव लिखा है, परफेक्ट, परफेक्ट, मतलब नेगेटिव उसके लिए पॉजिटिव है, तो सॉरी नेगेटिव उसके लिए पॉजिटिव है, बट ऑब्वियस यहां पे भी होगा। अगर उसने अनफेवरेबल को पॉजिटिव लिखा है तो नेगेटिव को क्या लिखेगा? फेवरेबल। नेगेटिव को क्या लिखेगा? फेवरेबल। तो क्या यहां पे वर्ड ओवरड्राफ्ट यूज होगा क्या? नहीं सर। परफेक्ट, यस सर। समझा राजा? अगर उसने अनफेवरेबल को पॉजिटिव लिखा है तो negative will be favourable for ICAI. Perfect, yes sir. Take a screenshot of this guys, we are moving to the next question. मैं हट रहा हूं, आप ले लो स्क्रीनशॉट। हो गया राजा, स्क्रीनशॉट लेके? यस सर। चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका नाम पढ़ो, Cash book of mister गड़बड़ वाला। अब मेरे को बात बताओ, जिस आदमी का नाम ही गड़बड़ वाला है, क्या उसका बीआरएस कहीं प्रॉपर रहेगा कि नहीं sir? The cash book of cash book of mister गड़बड़ वाला showed eight lakh thirty six thousand as the balance at bank. But अब मैं बात बताऊं, पॉजिटिव है कि नेगेटिव? सर पॉजिटिव है, मतलब favourable, but this did not agree with the balance as per passbook. ठीक है, मतलब कैश बुक में कितना है सर? कैश बुक के हिसाब से eight thirty six four hundred, but passbook के हिसाब से कुछ और बैलेंस है। कितना है क्वेश्चन है गिवन नहीं है, बट कुछ और बैलेंस है। क्या दोनों मैच हो रहे? नहीं, तो हमको क्या बनाना पड़ेगा? बीआरएस। ऑन 15 दिसंबर 2019, सबसे पहले जब डेट्स आना शुरू हो जाए तो आप चेक करो आपका बीआरएस का डेट कब का है, 31 दिसंबर 2019। सारे के सारे इवेंट जो इसके पहले के हैं वही बीआरएस, बीआरएस में आएंगे, उसके बाद वाले बीआरएस में आएंगे क्या? नहीं सर। तो ऑन 15 दिसंबर क्या बीआरएस डेट के पहले? Yes. Payment side of cash book undercast by 10,000। Sir undercast का मतलब क्या होता है? एक मिनट में एक्सप्लेन कर देंगे। जब भी लिखा रहता है ओवरकास्ट, जब भी लिखा जाएगा ओवरकास्ट दैट मींस ज्यादा है, और अंडरकास्ट दैट मींस कम है। अब क्वेश्चन ने क्या बोला है? कैश बुक का क्रेडिट साइड 10,000 से अंडरकास्ट है। Perfect, yes sir. Cash book का जितना हमको पता है, डेबिट मतलब बैलेंस बढ़ाता है और क्रेडिट मतलब बैलेंस कम करता है। बिल्कुल, तो आप ये बोलना चाहते हैं कि हमने कम पैसा क्रेडिट किया है। बिल्कुल राजा, आपने 10,000 कम क्रेडिट किया है और क्रेडिट से पैसा होता है माइनस, तो 10,000 क्या होना चाहिए? माइनस। क्योंकि आपने 10,000 कम माइनस किया है तो बेटा कर दो जितना होना चाहिए था। तो this undercast is a negative. Sir अगर पेमेंट साइड, सर अगर पेमेंट साइड अंडरकास्ट है तो माइनस, सर अगर रिसीट साइड अंडरकास्ट है मतलब सर 10,000 आने चाहिए थे, आपने उसकी अकाउंटिंग नहीं की, 10,000 बढ़ाओ। तो it all depends upon the question, undercast and overcast. Currently cash book का क्रेडिट साइड मतलब पेमेंट साइड होता है, पेमेंट साइड कम है 10,000 से, तो हम 10,000 से पेमेंट को बढ़ा देंगे। पेमेंट को 10,000 बढ़ाएंगे तो कैश आएगा ही कैश जाएगा? सर कैश जाएगा तो कैश बुक में हो जाएगा minus. A check of one lakh thirty one thousand issued on 25 December, मतलब 31 दिसंबर के पहले, was not taken into the bank column. मतलब मैंने एक चेक दे दिया, और वो चेक प्रेजेंट भी हो गया और वो पैसा चला भी गया मेरे बैंक से, मतलब मेरे बैंक से हो गया ये अमाउंट कम, लेकिन क्या मैंने इसको रिकॉर्ड किया है क्या? नहीं सर, आपने इसको रिकॉर्ड नहीं किया है, तो आपको रिकॉर्ड करना पड़ेगा। रिकॉर्ड करोगे तो ये क्या हो जाएगा? Minus. One deposit of one lakh fifty thousand was recorded in cash book as if there is no bank column. Sir इसका मतलब क्या है? एकदम सिंपल है बेटा, क्या आपने डबल कॉलम कैश बुक पढ़ी है? Yes sir. Sir double column में एक रहता है कैश का कॉलम और एक रहता है बैंक का कॉलम। परफेक्ट, यस। अब हुआ क्या, एक डिपॉजिट हुआ है डेढ़ लाख का। डिपॉजिट मतलब कहना है से बैंक का बैलेंस बढ़ गया, बिल्कुल आपने भी बैलेंस बढ़ाया है, लेकिन आपने बैंक कॉलम में बैलेंस नहीं बढ़ाया, आपने किसमें बढ़ा दिया है? कैश कॉलम में, as if there was no bank column. तो क्या मैच होगा क्या? नहीं सर, बैंक में पैसा आया, आपने माना कैश में पैसा आया, बैंक बढ़ना चाहिए, आपने बढ़ा दिया कैश। रेक्टिफाई करने के लिए कैश को कम कर दो और बैंक को बढ़ा दो। वापस बोल रहा हूं, बैंक डेढ़ लाख से बढ़ गया, लेकिन आपने किसको बढ़ा दिया? कैश अकाउंट को। बढ़ाना किसको चाहिए था? बैंक अकाउंट को बढ़ाना चाहिए था, आपने किसको बढ़ा दिया? कैश अकाउंट को। रेक्टिफाई करने के लिए कैश को कम कर देंगे और बैंक कॉलम को बढ़ा देंगे। और मेरे को किससे लिंक्ड है? बैंक कॉलम से। तो कैश को कम करेंगे और बैंक को बढ़ाएंगे। मेरे को किससे लेना देना है? बैंक कॉलम से। तो ये this is a positive figure. Perfect, yes. इन्होंने क्या किया? कैश अकाउंट को बढ़ा दिया, जबकि किसको बढ़ाना चाहिए था? बैंक अकाउंट को। तो कैश को कम करेंगे और बैंक को बढ़ाएंगे। तो मेरे लिए कौन सा इंपॉर्टेंट है? Bank. On 18 December debit balance of 15,260 on the previous day was brought forward as a credit balance. Sir हुआ क्या? कैश बुक में, सर कैश बुक में डेबिट मतलब फेवरेबल रहता है, यस सर। तो एक डेबिट फिगर था 15,360 का। कितने का फिगर था डेबिट? 15,260, my bad. कितने का डेबिट था? 15,260 का डेबिट था। मैंने उसे लिख दिया क्रेडिट 15,260। सर मतलब जर्नी क्या हुई है? मतलब हुआ है पॉजिटिव 15,260 के जगह मैंने क्या लिख दिया है? नेगेटिव 15,260। Perfect, yes. अब इसको रेक्टिफाई करना है तो कैसे करेंगे? सर आप एक काम करो, आप बैंक अकाउंट बना दो। बिल्कुल बेटा बना देता हूं।
हमने किया क्या है सर? हमने किया क्या है? डेबिट लिखना था, बट हमने लिख दिया है क्रेडिट 15,260। ठीक है, रेक्टिफाई करने के लिए क्या करेंगे? सबसे पहले अपनी गलती रेक्टिफाई करेंगे। सर हम क्रेडिट को करेंगे डेबिट, तो अब इस अकाउंट में कितना हो चुका है बैलेंस? जीरो। अब इस अकाउंट में कितना बैलेंस हो चुका है? जीरो। डेबिट और क्रेडिट नलिफाई हो जाएंगे, बट सही क्या है सर? आपको यहां पे 15,260 चाहिए। आपको यहां पे क्या चाहिए? 15,260। एक 15,260 रेक्टिफाई करने के लिए, क्योंकि आपने क्रेडिट कर दिया था, उसको रेक्टिफाई करने के लिए डेबिट। और दूसरा 15,260 क्यों चाहिए? क्योंकि क्वेश्चन बोल रहा है कि 15,260 डेबिट था, आपने उसको डेबिट लिखा नहीं, ऊपर से आपने उसको क्रेडिट कर दिया, तो आपने दो गड़बड़ी की। एक तो आपने लिखा नहीं तो रेक्टिफाई करने के लिए लिख दो, और एक तो आपने क्रेडिट करना चाहिए था, क्रेडिट नहीं करना चाहिए था, आपने क्या कर दिया? क्रेडिट। गड़बड़ क्या हुई है? फर्स्ट डेबिट लिखना था लेकिन लिखा नहीं, तो रेक्टिफाई करने के लिए अब लिख दो डेबिट। दूसरी गड़बड़ क्या हुई है? सेकंड, आपने क्रेडिट लिख दिया, रेक्टिफाई करने के लिए उसको क्या कर दोगे? डेबिट। तो कितना डेबिट हुआ बेटा? 30,520 डेबिट। और सर कैश बुक में डेबिट मतलब होता है पॉजिटिव, और डेबिट से बढ़ता है बैलेंस, तो 30,520 क्या हो जाएगा? Debit, that is positive. चले आगे। Yes sir. A total of cheques of 11,514 drawn, मतलब ड्रॉन मतलब क्या होता है? Cheque issued in the last week of December, cheques aggregating of 7,100 were encashed. मैं बात बताओ, 11,514 के मैंने चेक दिया था, बट एनकैश मतलब प्रेजेंट कितने हुए हैं? एनकैश मतलब प्रेजेंट कितने हुए हैं? 7815। तो राजा अनप्रेजेंटेड कितने हैं अभी भी? सर 11514 माइनस 7815, अनप्रेजेंटेड है 3699। एक बार रीचेक करता हूं, 11514, यस, और 7815, 3699 अनप्रेजेंटेड है। और मेरे लिए कौन सा डेटा इंपॉर्टेंट है? अनप्रेजेंटेड वाला। तो cheque issued but not presented, 3699 positive. Dividend of 25,000 collected by the bank and subscription 1,000 paid. Collected मतलब ऐड, पेड मतलब minus, were not recorded in cash book. मतलब 25,000 से बैंक में पैसा आ गया, मैंने रिकॉर्ड किया क्या नहीं, तो बढ़ाओ। 1,000 बैंक से कम हो गया, क्या मैंने कम किया क्या नहीं, तो घटाओ।
Outgoing cheque, outgoing cheque मतलब चेक इशू किया है, of three lakh fifty thousand was record twice in cash book. Perfect, मतलब मैंने दो बार क्रेडिट कर दिया। आउटगोइंग मतलब सर पैसा जा रहा है, सर कैश बुक में डेबिट मतलब पैसा बढ़ाता है, क्रेडिट मतलब पैसा घटाता है। तो क्रेडिट करना था एक बार, आपने क्रेडिट कितना कर दिया? दो बार, मतलब आपको माइनस करना था एक बार, आपने कितने बार माइनस कर दिया? दो। तो रेक्टिफाई करने के लिए आप क्या करोगे, एक बार एड बैक कर दोगे। सर एक बार लिख के बताओ आपने क्या बोले। आपको माइनस करना था साढ़े तीन लाख, बट आपने माइनस कर दिया दो बार, तो टेक्निकली आपने कितना माइनस कर दिया? सात लाख। रेक्टिफाई करने के लिए three lakh fifty thousand add कर दो, बात खत्म। तो आपको ऑटोमेटिकली जो आंसर आना चाहिए वो आ गया। परफेक्ट, यस। तो ये क्या है? नेगेटिव। चलो अब जितने पॉजिटिव एक तरफ ले लेते हैं, जितने नेगेटिव है अलग। स्टार्ट करें। Balance as per, balance as per cash book eight lakh thirty six four hundred. Next add, sir add क्या क्या करना है? Deposited not recorded, wrong recording of deposit डेढ़ लाख। नेक्स्ट और क्या ऐड करना है? रॉन्गली क्रेडिटेड तीस हजार पांच सौ बीस। परफेक्ट, यस। नेक्स्ट चलते हैं, और क्या ऐड करना है? Cheque deposit, cheque issued but not presented three six double nine. Next dividend twenty five thousand मिला है, डिविडेंड रिसीव्ड डायरेक्टली ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। ये आपका हो गया ऐड का हिसाब किताब। अब लेस, लेस क्या है? Cash book undercast Ten thousand negative. Next cheque issued, ये तो हो गया। आ, हाँ, unrecorded payment in cash book. Sir आप अपने मर्जी से लिख सकते क्या? इसका नरेशन बिल्कुल लिख सकते हो बेटा। डेढ़ लाख माइनस। नेक्स्ट और क्या है, ये एक माइनस है one thousand, subscription paid one thousand negative. और उसके अलावा साढ़े तीन लाख, अरे ये पॉजिटिव है यार, हट, मैं दो बार क्रेडिट करना था, this is positive, perfect, yes, तो ये भी वहीं पे आएगा। हम्म, स्पेस बना के लिख देते हैं, साढ़े तीन lakh credited twice, amount credited twice, ये ऐड हो गया और ये तीनों लेस हो गए। डेढ़ lakh plus thirty five twenty plus three six nine nine plus two lakh sorry twenty five thousand plus three lakh fifty thousand, ये हो गया five lakh fifty nine thousand two one nine, five lakh fifty nine thousand two one nine, दस हजार डेढ़ लाख एक साठ, one lakh sixty one thousand negative. तो balance as per cash book कितना, कैश बुक पासबुक आएगा, बैलेंस एज पर पासबुक कितना आएगा, चलो eight thirty six four hundred plus five five nine two one nine minus one lakh sixty one thousand, twelve lakh thirty four thousand six one nine, twelve lakh thirty four thousand six one nine. चलो let's take a screenshot of this, screenshot लो राजा और आगे बढ़ते टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। चलो डन बेटा, स्क्रीनशॉट, यस सर डन। चलो अरे एक सेकंड, एक सेकंड, लेट मी चेक। अरे एक एरर हो गया राजा, मैं इधर से उधर शफलिंग में दिस इज ये वाला जो माइनस करना था one lakh thirty one thousand minus करना था, मैंने वहाँ डेढ़ लाख लिख दिया। कितना माइनस करना था, वन लाख थर्टी वन, मैंने कितना लिख दिया, डेढ़ लाख। इधर माइनस होगा one lakh thirty one thousand.
ये स्क्रीन शफलिंग में बेटा आप फिगर्स भूल जाते हो। One lakh thirty one thousand plus ten thousand plus one, ये हो जाएगा वन लाख फोर्टी टू थाउजेंड, ये भी आपका फिगर चेंज होगा। One lakh forty two thousand negative, और ये आपका हो जाएगा, वापस करते eight thirty six four hundred plus five five nine two one nine minus one lakh forty two thousand, the answer is twelve fifty three six one nine. हाँ, अब इसका स्क्रीनशॉट लो, और ये मेरे से एरर हो गया था। परफेक्ट, यस, इसका स्क्रीनशॉट लो अभी। डन राजा, यस सर। चलो अब इसमें एक चीज है, ध्यान दो। अब एक नया टॉपिक आ रहा है जो आपने इलेवेंथ में भी नहीं पढ़ा था, फाउंडेशन में studying for the first time, but it's a very easy topic. The topic name is adjusted cash book. The topic name is adjusted cash book. Sir adjusted cash book का मतलब क्या होता है? राजा एकदम सिंपल चीज बता रहा हूं। एडजस्टेड कैश बुक क्या बोलती है? भाई साहब आपने कुछ एरर्स किए तो एरर्स को कहां रेक्टिफाई कर दोगे? एक एडजस्टेड कैश बुक बना के। किसको रेक्टिफाई कर दोगे? एडजस्टेड कैश बुक आगे। इन शॉर्ट बीआरएस में कितनी चीजें जाएगी? इन शॉर्ट बीआरएस में ये सिर्फ तीन चीजें जाएगी, उसके अलावा other than these three rest all will go to adjusted cash book. Perfect. Sir ऐसे कौन से? सर हमने पढ़ा था cheque issued but not yet presented, my bad, cheque issued but not yet presented. ये कहां पे दिखेगा? बीआरएस के अंदर। ये कहां पे दिखेगा आपको? बीआरएस के अंदर। Cheque deposited but not yet clear, ये भी आपको कहां पे दिखेगा? बीआरएस में। अगर बैंक ने एरर किया तो कहां पे दिखेगा? बीआरएस में। सर अगर मैंने एरर किया तो कैश बुक में, बैंक ने एरर किया तो बीआरएस में, मैंने एरर किया कैश बुक, बैंक ने एरर किया BRS. Amount directly deposited, amount directly deducted, क्या ये तीन में है क्या? नहीं सर, वो भी कहां दिखेंगे आपको? एडजस्टेड कैश बुक में। सो इन शॉर्ट ये तीन के अलावा कोई और चीज आपकी बीआरएस के अंदर नहीं जाएगी। ये तीन के अलावा कोई भी चीज आपकी बीआरएस में नहीं जाएगी, बाकी सब कहां पे जाएगी? एडजस्टेड कैश बुक में। परफेक्ट, यस। कौन सी तीन चीजें? Cheque issued but not yet presented, cheque deposit but not yet cleared, and error by bank. मेरा एरर है तो एडजस्टेड कैश बुक, बैंक का एरर है तो BRS. Cheque issued but not yet deposited या प्रेजेंटेड, BRS. Cheque deposit but not cleared, BRS. Cheque issued but not presented, BRS. Amount directly deducted, adjusted cash book. Amount directly received, adjusted cash book. Perfect with this? Yes sir. So काट पीट के ये तीन के अलावा और कुछ आएगा क्या बीआरएस में? नहीं, बाकी सब कहां चल जाएगा? एडजस्टेड कैश में। चलो इस पे एक एग्जांपल करते हैं, आपका एक ही एग्जांपल में काम खत्म हो जाएगा और आपको, आपका मतलब आपको समझ जाएगा। बाकी सब चीजें तो वही है जो अभी तक करवा के आया हूं। एडजस्टेड कैश बुक का एक क्वेश्चन करवा देता हूं। ऑन थर्टीएथ सितंबर, आपका बीआरएस का डेट क्या है? 30 सितंबर 2019। Bank account of X according to the bank column, perfect. Bank account of X of the cash book was overdrawn. Sir overdrawn का मतलब हो जाता है ओडी, मतलब ओवरड्राफ्ट, और ओवरड्राफ्ट मतलब क्या होता है? अनफेवरेबल। अनफेवरेबल मतलब नेगेटिव। बट सर आईसीएआई नेगेटिव को लिखता है पॉजिटिव, तो मैं भी क्या करूंगा, सब वही हिसाब किताब करेंगे। बट ये नेगेटिव को पॉजिटिव लिखता है बीआरएस के अंदर। क्लियर है? किसमें? बीआरएस के अंदर। एडजस्टेड कैश बुक में ये फालतू का दिमाग मत दौड़ाना। एडजस्टेड कैश बुक जैसे बनाते आए हो वैसे ही बनाना, बीआरएस में उल्टा पुल्टी करना है, पक्का? यस सर। चलो एक एक करके चलते हैं। पहले आप मेरे को ये बताओ कौन सी चीज बीआरएस में जाएगी और कौन सी चीज एडजस्टेड कैश बुक में जाएंगी। सब बीआरएस में सिर्फ तीन, cheque issued not presented, cheque deposited not cleared and error by bank, बाकी सब adjusted. A check of one lakh, sorry, thirteen lakh fourteen thousand deposited on 29 September, मतलब 30 सितंबर के पहले, was credited by the bank only on 3rd October. मेरे को बात बताओ, क्या 30 तारीख को वो क्रेडिट हुआ क्या? नहीं सर, 30 तारीख को वो cheque deposited but not yet credited but not yet cleared में था। तो ये कहां पे जाएगा सर? बीआरएस। अब सर इसका होता क्या है, मैंने माना मेरा बैंक का बैलेंस बढ़ गया, बट एक्चुअल में बढ़ा क्या 30 सितंबर तक? नहीं। तो मुझे रेक्टिफाई करने के लिए क्या करना पड़ेगा? माइनस। क्या करना पड़ेगा? माइनस। नेक्स्ट, a payment by cheque of 16,000 has been entered twice in cash book. Sir ये है गड़बड़, बट गड़बड़ क्या वो तीन चीजों की है क्या सर? ये सीधा कहां जाएगा? एडजस्टेड कैश बुक में, बिकॉज ये लिस्ट में नहीं आता। लिस्ट क्या है? Cheque issued not presented, cheque deposited not cleared and error by bank. ये तो बेटा मैंने एरर किया है ना, कैश बुक के एरर मेरे एरर रहते हैं। परफेक्ट, यस। अब इसको कहां जाएंगे? एडजस्टेड कैश बुक में। इसका हिसाब किताब अपन करते हैं 2 मिनट में। Perfect, yes.
On 29 September 2019 bank credited 1,17,400 received from customer X, but no advice was received by X until 1st October. अब बैंक का बैलेंस बढ़ गया, क्या आपने बैलेंस बढ़ाया क्या? नहीं। क्या बैंक ने आपको एसएमएस भेजा क्या? नहीं। बट बैंक बोल रही है ये तुम्हारा काम है कि तुम आके पता करो कि तुम्हारे बैंक में कितना बैलेंस है, ये हमारा काम नहीं है। हमने एसएमएस नहीं भेजा तो नहीं भेजा, हमारी गलती है क्या? नहीं। ये एसएमएस वाले झंझट हम सब करते नहीं। तुम्हारा बैंक अकाउंट है ना, तुम जानो पैसा आया या पैसा गया। परफेक्ट, यस सर। तो ये किसकी गलती मानी जाएँगी? बैंक की नहीं, मेरी गलती मानी जाएगी। किसकी? मेरी, मेरी गलती मानी जाएँगी। तो ये कहां जाएगा? एडजस्टेड कैश बुक में। भली एसएमएस बैंक ने नहीं भेजा, बट बैंक क्या बोलेगी? अकाउंट तुम्हारा, हमने एसएमएस नहीं भेजा, एसएमएस एक सर्विस है, हम भूल गए भेजना। तो क्या हुआ? तुम ध्यान दो ना, तुम्हारा अकाउंट है, तुम्हारे अकाउंट में पैसा आ रहा, आगे वाले पार्टी से कंफर्म करो उसने दिया नहीं दिया। हमारा काम एसएमएस भेजना है, नहीं भेजा हमने, तो क्या तुम्हारा काम नहीं है पार्टी से बात करना? तुम्हारी गलती है। हाँ साहब, आप सही, मैं गलत। Perfect, yes. Bank charges amounting to 580 not entered in cash book. वापस ये कहां पे जाएगा? एडजस्टेड कैश बुक में। बैंक बोल रही हमने 580 काट लिए तुम्हारे अकाउंट में से, तुम्हारा अकाउंट है ना, तुम ध्यान दो, हम एसएमएस नहीं भेजेंगे, जो बनता है कर लो, तुम्हारा अकाउंट है ना, ध्यान दो। Perfect, yes. On 6 September 2019 bank credited 20,000 to X in error, in error. Sir ये तो बैंक का एरर है, और बैंक का एरर कहां जाता है? बीआरएस में। बैंक का एरर कहां जाता है? बीआरएस में। A bill of exchange on one lakh forty thousand was discounted by X with bank. The bill was dishonored, but no entry has been made in the books of X. अब राजा देखो, आपने एक बिल डिस्काउंट करवा लिया, बिल्कुल सर। अब आपने बिल डिस्काउंट करवा लिया, आगे वाले पार्टी ने बैंक को पेमेंट नहीं दिया, तो भाई साहब बैंक ने डिसऑनर कर दिया। तो मेरे को एक चीज बताओ, क्या आपका काम नहीं है ध्यान देना पार्टी ने पैसा दिया या नहीं दिया बैंक को? क्योंकि आपने बैंक से डिस्काउंट करी, ये गलती किसकी है? तुम्हारी। ये गलती किसकी है? तुम्हारी, कि तुमने ध्यान नहीं दिया कि तुम्हारे पार्टी ने पैसा नहीं दिया। परफेक्ट है क्या? तो जहां तुम्हारी गलती है वो सब चीजें कहां जाएंगी? एडजस्टेड कैश बुक में। Yes, cheque issued up to thirty September not presented. Sir cheque issued but not yet presented for payment कहां जाता है? बीआरएस में। टेक्निकली कितने गए बीआरएस में? एक, दो, तीन, कितने गए? तीन। अब जो बी आर एस वाले हैं उनमें आप बात करेंगे प्लस या माइनस। सर बैंक ने क्रेडिट कर दिया दो हजार, बीस हजार, बैंक ने बैलेंस बढ़ा दिया तो मुझे भी क्या करना पड़ेगा? बैलेंस बढ़ाना पड़ेगा। तो this is a positive. Next, cheque issued but not yet presented. Sir हमको रट्टा हो गया है, ये क्या होता है? Positive. But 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 ध्यान दो, यहां ओवरड्राफ्ट है सर, आईसीएआई ओवरड्राफ्ट को लिखता है पॉजिटिव, आईसीएआई ओवरड्राफ्ट को क्या लिखता है? पॉजिटिव। हम देखते हैं क्या हिसाब किताब बचता है। चलो अब आपको सबसे पहले क्या बनाना है? एडजस्टेड कैश बुक। आपको क्या बनाना है? एडजस्टेड कैश बुक। इधर ओवरड्रॉन है, ओवरड्रॉन मतलब अनफेवरेबल। सर कैश बुक के लिए डेबिट मतलब फेवरेबल होता है, क्रेडिट मतलब अनफेवरेबल। तो कहना है ऐसे यहां पे आपका हो जाएगा बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन। कितना बैलेंस ब्रॉट डाउन है? 4062। कितना बैलेंस ब्रॉट डाउन है? 4062, 4062। सर डेबिट मतलब कैश बुक के लिए फेवरेबल होता है, क्रेडिट मतलब क्या होता है? अनफेवरेबल। अब पैसा आया तो डेबिट, पैसा आया तो डेबिट और पैसा गया तो क्रेडिट। परफेक्ट, यस सर। चलो अब ये आपका है पहला। अब payment of cheque 16,000 enter twice in cash book. मैंने दो बार पेमेंट की एंट्री मार दिया, मतलब मैंने दो बार 16,000 16,000 कर दिया। रेक्टिफाई करूंगा, दो क्रेडिट है, होना कितना चाहिए था? एक। दो क्रेडिट है, होना कितना चाहिए था? एक। तो रेक्टिफाई करने के लिए क्या कर दूंगा? डेबिट। सर एक बार आप लिख के बता दो प्लीज। आपने दो बार क्रेडिट कर दिया 16,000 16,000, जबकि करना कितने बार था? सिर्फ एक बार क्रेडिट 16,000। मतलब आपने क्रेडिट कर दिया 32, करना कितना था? 16। रेक्टिफाई करने के लिए क्रेडिट को रेक्टिफाई करना है तो क्या करेंगे? डेबिट। कितने से डेबिट करेंगे? 16,000 रुपए से क्या कर देंगे हम? डेबिट टू पार्टी अकाउंट। कितने से? 16,000 रुपए से। कितने से? 16,000 रुपए से। Next, on 29th October bank credited 1,17,400 receive from customer. Bank ने क्रेडिट किया तो मुझे क्या करना पड़ेगा? डेबिट। बैंक ने क्रेडिट किया, मुझे क्या करना पड़ेगा? डेबिट। और देखो रिसीव फ्रॉम कस्टमर, कहना है इसे पैसा आया है, पैसा आया तो डेबिट 1,17,400 टू कस्टमर।
यस सर, चलते आगे। Bank charges amounting to 580 not entered in cash book. Bank ने पैसा काट लिया, मतलब कहना है इसे बैंक अकाउंट से पैसा गया 580, बैंक से पैसा गया 580, आया तो डेबिट, गया तो क्रेडिट, आया तो डेबिट, गया तो क्रेडिट। बाय बैंक चार्जेस 580। आगे बढ़ते हैं, next. A bill of exchange of one lakh forty thousand was discounted by X with bank. This bill was dishonored on 29. ध्यान दो बेटा, इसका क्या होता है हिसाब किताब। जब आप बिल को डिस्काउंट करवाते हो, जब आप बिल को डिस्काउंट करवाते हो तो बैंक आपको पैसा देता है, यस, तो बैंक अकाउंट डेबिट, और बिल आप बैंक को दे देते हो तो, तो टू बिल रिसीवेबल अकाउंट। अगर ये बिल ऑनर हो जाता है तो नो एंट्री, because बिल तो आपके पास है नहीं और आगे वाले पार्टी ने बैंक को पैसा दे दिया। बट अगर ये बिल डिसऑनर हो गया, अगर ये बिल डिसऑनर हो गया, बैंक आके आपका गला पकड़ेगा, ओए पैसे दे, तूने डिस्काउंट करवाया था बैंक का, तूने डिस्काउंट कराया था बैंक से, अब तू पैसे भर के देगा, अब तू पैसे भर के देगा। तो कहना है ऐसे बैंक मुझसे वसूल करेगा, यस, तो बैंक अकाउंट क्रेडिट कितने से क्रेडिट होगा, 1,40,000, आया तो डेबिट, गया तो क्रेडिट। बैंक किससे वसूल करेगा, मुझसे, by bill receivable dishonour, by bill receivable dishonour 1,40,000। Perfect, yes sir. याद रखना जब भी बिल डिसऑनर होगा बैंक आपसे पैसा वसूल करके रहेगा, बैंक आपसे पैसा लेके रहेगा, तो आपको पैसा उसको देना पड़ेगा। पैसा आता है डेबिट, पैसा जाता है तो क्रेडिट। नेक्स्ट हो गया। अब करते हैं हिसाब किताब। कैलकुलेटर का है मेरा, वो रहा हिसाब किताब। क्या है बेटा सर? डेबिट साइड एक लाख, सॉरी क्रेडिट साइड, कौन सा साइड ज्यादा दिख रहा सर? क्रेडिट साइड ज्यादा दिख रहा। एक चालीस प्लस पांच अस्सी plus four zero six two, one lakh forty four thousand six forty two. Sir credit side ज्यादा है तो अभी भी क्या है वो ओवरड्राफ्ट। क्रेडिट ज्यादा मतलब अनफेवरेबल, मतलब ओवरड्राफ्ट, और डेबिट कम है। कितना कम है?
सर डेबिट कम है ग्यारह हजार दो सौ बयालीस। Perfect, yes. To balance carried down. क्या ये ओवरड्राफ्ट है? यस सर, क्रेडिट ज्यादा है तो ये क्या है? ओवरड्राफ्ट। तो overdraft as per cash book वैसे तो रहता है नेगेटिव, वैसे तो रहता है नेगेटिव, बट आईसीएआई उसको क्या लिखेगा सर? आईसीएआई उसको लिखेगा पॉजिटिव। आईसीएआई उसको क्या लिखेगा? पॉजिटिव। कितना नेगेटिव है? Eleven one two four two, balance as per cash book है तो वो नेगेटिव, बट आईसीएआई उसको क्या लिखेगा? पॉजिटिव। Eleven thousand two forty two, eleven thousand two forty two. Perfect. अब आपके आईसीएआई उल्टा कर रहा है तो आपको भी क्या करना पड़ेगा? उल्टा। Negative will become positive and positive will become negative. तो ये क्या हो जाएगा आपका? नेगेटिव है तो इधर क्या हो जाएगा? पॉजिटिव। फिर ये आपका पॉजिटिव है तो ये क्या हो जाएगा आपके लिए? Negative. And last but not the least, ये आपके लिए पॉजिटिव है तो आपके लिए क्या बन जाएगा? नेगेटिव। चलो, एक पॉजिटिव दो नेगेटिव, ऐड। क्या ऐड हो रहा है चेक करते हैं। Cheque deposited but not yet cleared. Sir वैसे तो होता है ये नेगेटिव, बट आईसीएआई उल्टा कर रहा है इसमें, वो नेगेटिव फिगर को पॉजिटिव लिखता है तो मेरे को भी क्या करना पड़ेगा? उल्टा। Cheque deposited but not cleared कितना है? थर्टीन लाख फोर्टीन थाउजेंड। कितना है? Thirteen lakh fourteen thousand less. Sir दो लेस है, एक बीस हजार और दूसरा तेरह लाख छब्बीस हजार। Cheque issued, error by bank, error by bank, बीस हजार negative, cheque issued but not presented. कितना हो जाएगा? तेरह लाख छब्बीस हजार रुपए। कितना हो जाएगा? तेरह लाख छब्बीस हजार।
चलो ये हो जाएगा thirteen lakh forty six thousand. हिसाब करते हैं, one one two four two plus thirteen lakh fourteen thousand minus thirteen lakh forty six thousand, twenty thousand seven fifty eight, twenty thousand seven fifty eight negative. Sir अगर आईसीआई अनफेवरेबल को लिखता है पॉजिटिव, तो आईसीआई के लिए negative will be favourable, negative will be favourable. तो क्या फेवरेबल ओवरड्राफ्ट रहता है क्या? नहीं सर। तो ये हो जाएगा आपका बैलेंस एज पर पासबुक। और ये लकी इनफ इस क्वेश्चन में इसका आंसर भी दिया हुआ था twenty thousand seven fifty eight. सबको दिख रहा है twenty thousand seven fifty eight. और यहां पे क्रेडिट लिखा है, पासबुक में क्रेडिट इज फेवरेबल, पासबुक में credit is favourable. And guys we are done with BRS. That's all for the day guys. See ya, bye bye, take care, have a great day ahead and hope you got the understanding. See ya, bye bye, take care. और एक काम करो, स्क्रीनशॉट ले लो, पहले इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर इसका स्क्रीनशॉट लो। Yes, bye bye, signing off.